Silviculture में अभी तक जो सिक्स क्लासेस हो चुकी हैं उसमें हम लोगों ने जितना भी स्टडी किया है वो सब इसके जो प्रिंसिपल वाले जो पार्ट्स थे उनको स्टडी किया गया। जैसे कि क्लाइमेटिक फैक्टर क्या है, वो फॉरेस्ट वेजिटेशन को कैसे इम्पैक्ट देते हैं, एडेफिक फैक्टर्स क्या हैं, वो कैसे इम्पैक्ट दे रहे हैं, या फिर फॉरेस्ट है वो इन फैक्टर्स के साथ कैसे इंटरेक्ट कर रहे हैं, वगैरह वगैरह। अब जो अपना पार्ट स्टार्ट होने वाला है ये है उन प्रिंसिपल्स का एप्लीकेशन। फॉर एग्जांपल, हम लोग Silviculture क्यों पढ़ रहे हैं? फर्स्ट लेक्चर में Silviculture की आपने डेफिनेशन देखी थी। Silviculture is a art and science of cultivating forest crop, यानी कि Silviculture का अपना बेसिक पर्पज है पढ़ने के पीछे हमें एक जंगल उगाना है। अब आप जंगल कैसे उगाओगे? ऑब्वियसली आपको कहीं से बीज यानी कि सीड या फिर प्लांटिंग मटेरियल जो अपन प्लांटेशन करते हैं नर्सरी से जो लेके आते हैं उसे लेके आनी पड़ेगी। और वो अपने पास जो भी एक एरिया है बड़ा, सपोज हंड्रेड हेक्टर का एक एरिया है जिसमें प्लांटेशन करनी है या सोविंग करनी है, तो उस हंड्रेड हेक्टर के एरिया में आप प्लांटेशन वर्क या सीड सोविंग कर दोगे। लेकिन केवल प्लांटेशन या सोविंग कर देने से हमारी वहाँ सीडलिंग बच जाए ज़रूरी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे अपने फैक्टर्स हैं, तो इसे ज़रूरत पड़ती है मेंटेनेंस की, क्योंकि वो फैक्टर्स जो है वो उसे ख़त्म कर सकते हैं। हमें उसे एक टाइप से प्रोटेक्शन देना पड़ता है, कई बार बीच में बीच में और बहुत सारे वर्क है, क्लीनिंग वीडिंग वगैरह करनी पड़ती है। इसके बाद जब ये पेड़ जो बचाने थे, जो लगाए थे, जब ये हाइट में ग्रोथ करने लगते हैं तो फिर इन्हें बीच में टेंडिंग ऑपरेशन मतलब कटाई छटाई की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें टेंडिंग थिनिंग वगैरह पड़ेंगे, तब कहीं जा कर के हमें हमें जो रिक्वायर प्लांट है वो मिल पाता है। अब इस केस में भी अपना जो प्लांटिंग या सोविंग मटेरियल की बात कर रहे थे, तो प्लांटिंग मटेरियल कहाँ से लेके आएंगे हम? नर्सरी से ऑब्वियसली। और जो सीड है, सीड की सोविंग करेंगे तो अपने लिए सीड कहाँ से चाहिए और नर्सरी वालों के लिए जो प्लांटिंग मटेरियल है वो कहाँ से प्रोड्यूस करेंगे? या तो ये करते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन से है, इसे नर्सरी के साथ ही पढ़ेंगे, या फिर अपन किसी प्लांट से सीड कलेक्ट लेके आएंगे, यानी कि सीड के सोर्स की supply देखेंगे। और किस स्पीसीज के सीड होंगे, कौन सी ट्री हमें चाहिए, ये टीक के सीड होंगे या साल के सीड होंगे, और अगर होंगे तो कितनी मात्रा में चाहिए, इन सब के लिए डिसाइड करेंगे हम कि हमें आखिर कौन से पेड़ की चाहिए। तो उसमें है चॉइस ऑफ स्पीसीज। तो इस टाइप से जो अभी आगे के अपने जो चैप्टर्स हैं सिक्स, वो इसी क्रम में जाएंगे। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे choice of species and seed supply का, फिर अपना आएगा फॉरेस्ट नर्सरी जिसमें इसका वेजिटेटिव प्रोपोगेशन वाला पार्ट है, और फिर लास्ट के में ये वाला पार्ट देख लेंगे। इस टाइप से Silviculture अपने टेंडिंग ऑपरेशन पे जाके ख़त्म हो जाता है। तो इसका जो एक सिस्टम है वो आपको समझ में आ जाए, आ गया होगा, तो जिससे हम थोड़े आसानी से चीज़ों को समझ सकें। अब अपना पहला जो इसमें रहेगा चैप्टर चॉइस ऑफ स्पीसीज, उसे देख लेते हैं। एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं। हम लोग पेपर के क्षेत्र में आत्मनिर्भर नहीं है, हमें अपनी ज़रूरत का बहुत सारा पेपर जो है वो बाहर से इंपोर्ट करना पड़ता है। अब सपोज बीच में मोदी जी आते हैं और बोलते हैं कि हमें आत्मनिर्भर बनना है। इन this case ये जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है और जो पेपर मैन्युफैक्चरर्स हैं उनसे एक टाइप से इंसिस्ट किया जाता है कि आप भाई अपनी ज़रूरत के लिए जो पेपर चाहिए, देश को जो ज़रूरतें हैं उसके हिसाब से आप अपना मैन्युफैक्चरिंग इम्प्रूव इम्प्रूव करिए। अब ये जो मैन्युफैक्चरर है, इंडस्ट्रियलिस्ट है, वो क्या करेंगे, जो पेपर मैन्युफैक्चरर है उनकी एक लंबा सा फर्रा बनाएँगे ट्री स्पीसीज का, क्योंकि अभी इनके पास कुछ गिनी चुनी स्पीसीज है, वहीं से ये अपनी ज़रूरत के फाइबर कलेक्ट करते हैं। फिर ये क्या करेंगे, देश में जितने भी उगने वाले पेड़ हैं सभी की एक लिस्ट बनाएँगे। फिर ये देखेंगे कि इन लिस्ट में से कौन-कौन से पेड़ हैं जिसके अंदर फाइबर जो इन्हें रिक्वायर कंडीशन में चाहिए वो है। First step. फिर देखेंगे कि सपोज इसमें से लिस्ट में ढाई सौ प्लांट, इनको यहाँ पचास पेड़ मिल गए। फिर ये ये देखेंगे कि इन पचास में से सपोज ये इंडस्ट्री है सेंट्रल इंडिया की, तो फिर ये सेंट्रल इंडिया वाले ये देखेंगे कि इन पचास में से कौन से हैं जो सेंट्रल रीजन में ग्रो कर जाते हैं, या साउथ के हैं तो साउथ के हिसाब से देखेंगे कि कौन सी है जो साउथ रीजन में ग्रो कर जाएगी, बहुत अच्छी तरह से ग्रो कर जाएगी। सपोज पचास में से इनकी निकल आती है दस स्पीसीज। ये ग्रो करना मीन्स इस रिस्पेक्ट में कि उस रीजन में वेल आराम से ग्रो कर जाए और उसका थोड़ा बहुत इकोनॉमिकल एस्पेक्ट भी हो या मार्केट वैल्यू हो तो वेल एंड गुड। फिर इसमें ये देखा जाएगा कि इस स्पीसीज पे क्लाइमेट, एडेफिक, ये तो हम देख चुके हैं यहाँ पर आराम से उग जाए, मतलब क्लाइमेटिक, एडेफिक, बायोटिक फैक्टर को देख चुके हैं। अब हम ये देखेंगे कि ये जो स्पीसीज है इसकी क्या रिक्वायरमेंट है, इसकी कुछ सिल्वीकल्चरल रिक्वायरमेंट होगी, हम उसे दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं। सपोज उसे तो एसी चाहिए, वो हमेशा कोल्ड टेम्परेचर में रहना चाहता है, भाई हमारे पास इतना पैसा नहीं है, तो हमें उसकी ज़रूरतों के हिसाब से देखेंगे। तो फिर हम यहाँ पर निकाल लेंगे दो तीन स्पीसीज को। फिर हम इसका देखा जाता है कि हमारे पास कितना बजट है, वो भी फाइनें फाइनेंशियल तो बहुत इम्पोर्टेंट है। अगर ये स्पीसीज, अगर सपोज बजट अपने पास कम भी हुआ लेकिन स्पीसीज इम्पोर्टेंट है तो अपन मार्केट से पैसा उठा लेते हैं। लेकिन अगर सपोज स्पीसीज में भी उतना दम नहीं है और बजट गवर्नमेंट का कमज़ोर है तो फिर हम दो तीन स्पीसीज को ना लेके फिर एक दो की, एक या दो को ही दाव लगाएँगे। तो इस टाइप की कंडीशन है, ये एक सिलेक्शन का प्रोसीजर है जिसे बोलते हैं अपन चॉइस ऑफ स्पीसीज। तो इस पूरे चैप्टर के अंदर यही मुद्दों को डिस्कस करना है।
अब पेपर की बात हुई है तो फिर मैं एक थोड़ा जनरल आइडिया दे देता हूँ। कभी एग्जाम्पल जो अपने हैं उनमें कोट करने के लिए आ जाता है, कभी एक आराम से डायग्राम बना दिया। मैंने ये पेपर मैन्युफैक्चरिंग में एक तो है ये तराई रीजन, इसमें उत्तराखंड का रीजन है, यूपी का है थोड़ा, और इधर हरियाणा वाला रीजन है। इस तराई रीजन में पेपर के लिए पॉपुलर का कल्टीवेशन किया जाता है। दूसरा ये जो सेंट्रल इंडिया वाला रीजन है, ये प्राइमरली यूकेलिप्टस को यूज करते हैं, और कभी कभार कुछ है बम्बू भी है, लेकिन वो माइनर लेवल पे है। बम्बू के बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन इधर है नहीं, मेनली ये यूकेलिप्टस ही उगाते हैं, क्योंकि बम्बू को एक तो ना इतनी फेवरेबल कंडीशन है और फिर उतना कॉस्ट इफेक्टिव इतना है नहीं। तीसरा ये नॉर्थ ईस्ट वाले हैं, ये प्राइमरली बम्बू को यूज करते हैं पेपर मैन्युफैक्चरिंग के लिए, क्योंकि बम्बू में फाइबर वगैरह बहुत अच्छे होते हैं। इसके अलावा भी जैसे कि ये वाले जो रीजन है, अदर साउथ में भी पार्ट है, ये क्या है अपनी जो एग्रीकल्चर के जो स्ट्रॉ है, जैसे गेहूँ, गेहूँ का जो भूसा होता है, अब भूसा के साथ एक कंपटीशन है अपने जो एनिमल्स के साथ, तो उसे तो गवर्नमेंट ने परमिट नहीं किया है। लेकिन अगर आपने मस्टर्ड सरसों सुना होगा, तो सरसों के जो प्लांट्स की जो लास्ट के जो रेजिड्यू बचते हैं, स्ट्रॉ जो उसका है, उससे यूज कर लिया जाता है। या फिर बैगेजेस, जैसे यूपी है, अब यूपी में तो नहीं है, यूपी में शुगर कैन बहुत ज़्यादा होता है, तो यहाँ पर जो शुगर कैन के बैगेजेज होते हैं, शुगर कैन के जो लास्ट में छोई बोलते हैं, उसको यूज कर लेते हैं। ये यहाँ पर है एग्रीकल्चरल, एग्रीकल्चर स्ट्रॉ, इसको पेपर मैन्युफैक्चरिंग में यूज कर लिया जाता है। और भी रिसोर्सेज हो सकते हैं, धीरे धीरे काम चल रहा है। इतने में यह है कि अपना जो अगर कहीं इस टाइप के डायग्राम बनाने की ज़रूरत पड़ी तो अपन आराम से काम चल जाता है। तो बेसिकली अपना ये जो पूरी थ्योरी है वो घूमेगी इन फैक्टर्स के ऊपर। एक तो अपने चार साइड फैक्टर है, यानी कि क्लाइमेटिक, एडेफिक, टोपोग्राफिक और बायोटिक। अब बार बार यही चार बोलने से अच्छा है ना सीधा फोर एफ या फोर बोल दो, समझ जाओ कि ये वही चार है। दूसरा है हमारा पर्पज ऑफ प्लांटेशन, कि कोई भी स्पीसीज को हम सेलेक्ट करेंगे तो हम ये भी देखेंगे कि हमारा पर्पज क्या है। पेपर मैन्युफैक्चरिंग है तो वो अपने हिसाब से लिस्ट सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन है तो आप इस हिसाब से देखोगे कि जो ट्री स्पीसीज सेलेक्ट की रही कर, की जा रही है वो इंसेक्ट पेस्ट से ज़्यादा रेजिस्टेंट शो करती हो, क्लाइमेटिकली ज़्यादा रिजिलेंट हो, और और भी फैक्टर हो सकते हैं। कहाँ पर लगा रहे हो आप, राजस्थान में लगा रहे हो तो वहाँ की <coughs> राजस्थान में अगर आप लगा रहे हो तो वहाँ की डेजर्टिक कंडीशन के हिसाब से क्या है। और फिर अगर आप सोशल Forestry के अंडर लगा रहे हो तो फिर ये देखा जाएगा कि सोशल Forestry की ज़रूरतों के हिसाब से ये कितनी सही है। नेक्स्ट है, ये भी देखा जाएगा कि Silvicultural रिक्वायरमेंट को उसे एसी चाहिए, हम दे सकते हैं कि नहीं। और लास्ट इकोनॉमिक फैक्टर। तो ये चार मुद्दे हैं मोटे तौर पे जिनके ऊपर अपना डिस्कशन चलना है इस पूरे चैप्टर का। इसमें दो क्वेश्चन देख लेते हैं पिछले साल के। एक है 2013 का, जिसमें सीधा सीधा बोल, बोला था उन्होंने कि चॉइस ऑफ स्पीसीज, ऐसे कौन कौन से फैक्टर हैं जो हमें चॉइस ऑफ स्पीसीज को डिसाइड करने में हेल्प करते हैं, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट 2012 का था, उसमें सीधा अब देखो चॉइस ऑफ स्पीसीज में बहुत सारे फैक्टर हैं, इसमें उन्होंने केवल उसके इकोलॉजिकल एस्पेक्ट को पूछा था। इकोलॉजिकल एस्पेक्ट मतलब क्लाइमेट, वो फोर एफ अपने जो है, केवल उसी के ऊपर डिस्कस करना था पूरा मुद्दा। एक क्वेश्चन और है 2018 का, इन्होंने बोला था कि ऐसे कौन-कौन से सिलेक्शन क्राइटेरिया होंगे जो हमें इन्वायरमेंट की जो एडवर्स है उसमें कोई प्लांट है वो रेजिस्टेंस शो करता हो, यानी कि हाई क्वालिटी के टिम्बर के प्रोडक्शन के लिए इस टाइप की हम करें। तो ये एक्चुअल में सिलेक्शन ही है, लेकिन इसे यहाँ ना पढ़ के इसे हम ट्री इम्प्रूवमेंट में डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि ट्री इम्प्रूवमेंट में ये चीज़ें ज़्यादा डिस्कस आएंगी, एक सिस्टमेटिक भी आएंगी, इसीलिए इसे यहाँ पर छोड़ रहे हैं। अदरवाइज यहाँ पर थोड़ा अपना एक्स्ट्रा हौज पौज हो जाएगी। यहाँ पर क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे क्या आए हैं। तो अब चलते हैं अपने मेन फैक्टर पे, जो अपने चार फैक्टर हैं, इन्हें एक एक करके डिस्कस करेंगे। जैसे पहला है साइट फैक्टर। साइट फैक्टर में क्या है, क्लाइमेटिक फैक्टर। अब आप क्लाइमेटिक फैक्टर के हिसाब से जब कोई स्पीसीज सेलेक्ट करते हो तो ये भी देखते हो कि कहाँ पर लगाना है आपको। अब अगर आप हॉट डेजर्टिक कंडीशन है राजस्थान की, वहाँ पर ग्रो कर रहे हो, तो आपको ध्यान देना होता है कि राजस्थान का टेम्परेचर के हिसाब की स्पीसीज होना चाहिए, वहाँ कॉनिफर्स को नहीं ग्रो कर सकते। तो वो हॉट डेजर्ट में कौन उग सकती है, अपने अकेसिया टॉर्टिलिस, इजरायली बबूल बोलते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अकेसिया टॉर्टिलिस अच्छा एग्जांपल है, याद रखना। दूसरा प्रोसोपिस की भी स्पीसीज को ग्रो कर लेते हैं, जो अपना प्रोसोपिस सिनेरिया है, प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा है, इन्हें कर सकते हैं। दो याद रख लो, बहुत है अपने लिए। याद दो भी ना हो तो अकेसिया टॉर्टिलिस याद रख लो, एग्जाम्पल में कोट करने में काम आ जाता है ये। ये हॉट डेजर्ट का मतलब बिल्कुल वो नहीं कि जो सैंड ड्यून वाला है जो एरिया है, ये डेजर्ट का मतलब ऐसा है कि जहाँ कंडीशन बहुत ही ज़्यादा एडवर्स है, बिल्कुल ख़राब कंडीशन हो रखी है, लेकिन सॉइल फिक्स है, वो सैंड ड्यून की तरह मूव नहीं करती। दूसरा है कोल्ड डेजर्ट। कोल्ड डेजर्ट में आता है अपना सेलिक्स, पॉपुलर और जूनिपर्स। ये जो एग्जाम्पल है नहीं, बिल्कुल याद रखो। ऐसा क्यों, ये छः सात जगह काम आएंगे। एक अपना लगभग ये पेपर वन के सेक्शन ए में ही एक सब्जेक्ट है Silviculture of Indian tree species, उसमें भी यही चीज़ें घूम फिर के फिर वापस आएंगी। वहीं पे हमें फिर सेलिक्स और पॉपुलर को भी डिटेल में पढ़ना है, तो एक बेस बनता रहता है, तो वहाँ पर अपन को थोड़ा आसानी चली जाएगी।
दूसरा है सेमी एरिड रीजन। ऑब्वियसली जो अपना एरिड होगा उसके सराउंडिंग का जो रीजन है वो थोड़ा सेमी एरिड होगा। इसके बाद फिर नॉर्मलाइज कंडीशन है, तो ये है सेमी एरिड। इसमें उगता है अपना नीम और आपकी फैमिली। ये आपका मतलब है अकेसिया, अल्बीजिया, प्रोसोपिस। सीधा शॉर्ट फॉर्म के लिए आसानी चली जाती है अकेसिया। अब अकेसिया में क्या, चाहे अकेसिया निलोट का ले लो, अकेसिया सेनेगल ले लो, कोई अकेसिया सेनेगल यहाँ पर है, लेकिन मेजोरिटी जो अकेसिया स्पीसीज है वो इसी में आती है। केसिया, केसिया श्यामिया वगैरह है। अकेसिया अल्बीजिया, अल्बीजिया इसमें आएंगे अल्बीजिया लीबैक है, अल्बीजिया प्रोसेरा वगैरह है, दो तीन स्पीसीज और है अल्बीजिया की। और यहाँ पर प्रोसोपिस, केसिया छोड़िए, प्रोसोपिस, ठीक है, प्रोसोपिस सिनरेरिया, प्रोसोपिस यूनिफ्लोरा है। और यहाँ एक और है पोंगामिया पिन्नाटा करंज, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्पीसीज है, इस पर स्टार लगाइए और रट्टा मारिए। क्यों? पोंगामिया पिन्नाटा ऐसी स्पीसीज है जो बहुत ही ऊबड़ खाबड़ एरिया है, पत्थर वगैरह पड़े हैं, मिट्टी लगभग है ही नहीं, वहाँ पर भी ग्रो कर जाती है। और इसका इम्पोर्टेंट क्या है, एक तो एफोरेस्टेशन में है, दूसरा इसके सीड से निकलता है ऑयल, जिसे यूज करते हैं एज ए बायोडीजल। तो जो Silviculture का लास्ट चैप्टर है उसमें ये पोंगामिया पिन्नाटा को थोड़ा ठीक ठाक पढ़ना है। और अक्सर ऐसी एरिया के एफोरेस्टेशन, ये भी एफोरेस्टेशन ऑफ, अ, वेस्टलैंड है, वो भी एक चैप्टर आता है आपके में सॉइल में, फॉरेस्ट सॉइल में, वहाँ पर भी इसी को पढ़ेंगे। तो ये पोंगामिया पिन्नाटा का तो रट्टा मार ही लो। इसके बाद यहाँ सेमी एरिड, वो टेम्परेट सेमी एरिड मतलब कोल्ड एरिया है, थोड़े कम है, तो उसमें वही चीज़ें हम वापस आ जाएंगी। यहाँ पर अपनी नॉर्मल कंडीशन में कोई खास अपन को याद रखने की ज़रूरत है नहीं, ये चल जाता है, नॉर्मल सी चीज़ है। यहाँ ये जो है टेम्परेचर, ये रेनफॉल वगैरह है, ये समझने के लिए है, इससे ज़्यादा बकैती करनी नहीं है कुछ। नेक्स्ट है अपना एडेफिक फैक्टर। अब देखो ट्री स्पीसीज किस एरिया में लगाई जा रही है, ये भी एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है। सपोज अगर अपन प्लेन में लगा रहे हैं तो ऑब्वियसली प्लेन के लिए नॉर्मल स्पीसीज भी ग्रो कर सकती है, लेकिन अगर आप चंबल के रेवाइंस में लगा रहे हैं तो यहाँ ऐसी स्पीसीज ग्रो करनी पड़ेगी जो बहुत ज़्यादा हार्डी हो, क्योंकि उसे अक्सर मॉइस्चर की स्ट्रेस आ जाता है, पानी नहीं मिलता उसे, तो वो स्पीसीज उसी एरिया के हिसाब से देखनी पड़ती है कि आप कहाँ लगा रहे हो। तो इसे देख लो, एडेफिक फैक्टर मतलब बहुत सारे हैं, क्योंकि सॉइल जो है उसी के हिसाब से फिर जो अदर फैक्टर है, सॉइल का पीएच है, टेम्परेचर, ये सारी चीज़ें रिस्पॉन्सिबल करती हैं उसे। थर्ड चीज़ देखेंगे टोपोग्राफी, कहाँ पे लगा रहे हो। टोपोग्राफी आपने हिमालय वाला एग्जांपल पढ़ रखा है, नॉर्थ एस्पेक्ट और साउथर्न एस्पेक्ट।
सदर्न एस्पेक्ट है, ये ज़्यादा गर्म होता है, वार्म हीट अप ज़्यादा होता है इसे, जबकि ये थोड़ा कोल्ड रहता है। यहाँ पर मॉइस्चर भी अवेलेबल ज़्यादा है, तो यहाँ पर वेजिटेशन काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर जाती है। एक बायोटिक प्रेशर का भी है, अगर आप स्पीसीज ऐसी उगा रहे हो जिसे जो अपने एनिमल्स हैं वो बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो उसे प्रोटेक्शन देना पड़ता है। अगर आपने पोंगामिया पिन्नाटा लगा दिया उसे कोई नहीं खाता। ये अक्सर जो यूफोरबिएसी प्लांट्स हैं, यूफोरबिएसी फैमिली के जो प्लांट्स हैं, इनको कोई स्पीसीज नहीं खाता। इनमें उनकी लीफ में एक थोड़ा अलग तीखापन रहता है, तो कोई भी खाने की तैयार नहीं होता है। वैसे प्लांट लगा दिए तो बायोटिक प्रेशर ज़ीरो हो जाता है, और अगर आपने बबूल या बेर के प्लांट लगा दिए तो कोई भी खा खा के चला जाता है। तो सिलेक्ट करते समय हमें ये बायोटिक प्रेशर को भी ध्यान देना पड़ता है। अब इसके बाद अपना अगला आएगा नेक्स्ट पर्पज, के पर्पज ऑफ प्लांटेशन क्या है। सपोज अपना पर्पज इंडस्ट्रियल है, जैसे कि अपन पेपर और पल्प मैन्युफैक्चरिंग है तो उसके लिए अपन यूकेलिप्टस, पॉपुलर, बम्बू वगैरह यूज़ कर लेते हैं। रेजिन टैपिंग है, रेजिन इंडस्ट्री जो है उत्तराखंड वगैरह में है, तो देहरादून के आसपास चीर पाइन की प्लांटेशन काफ़ी ज़्यादा है। क्रिकेट बैट इंडस्ट्री है जम्मू कश्मीर में, वो सेलेक्स की प्लांटेशन करते हैं। तो ये इंडस्ट्री की डिमांड के हिसाब से आपको अपनी ज़रूरतें पता है कि आपको किस चीज़ के लिए मैन्युफैक्चरिंग के लिए चाहिए, तो आप ट्री स्पीसीज उसी के हिसाब से ढूंढते हो। अगर आपको सोशल डिमांड है, सोशल मतलब इन्हें चारा चाहिए, फूडर चाहिए, टिम्बर चाहिए, तो आप उसके हिसाब से स्पीसीज है। वहाँ पर सेलेक्स ग्रो करने का कोई फ़ायदा नहीं है। वहाँ ऐसी स्पीसीज सेलेक्ट करोगे जो फूडर भी बहुत अच्छा प्रोड्यूस करती हो और टिम्बर भी मिल जाए, जैसे बबूल वगैरह अच्छा स्पीसीज है इसके केस में। इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए आप ऐसी स्पीसीज लगाओगे कि अगर रोड के किनारे लगा रहे हैं और रोड का जो धुआँ है वो उसे बर्बाद ना करे, वो उसमें भी सस्टेनेबल हो जाए। सेकंड, वो स्पीसीज थोड़ा क्लाइमेटिकली रिजिलेंट हो तो और बेटर, जिससे जो कभी सूखा पड़ गया, बाढ़ पड़ गया, उस पर ज़्यादा इम्पैक्ट ना पड़े, बची रहे। और एक है एस्थेटिक, मतलब जो फ्लावरिंग वगैरह करते हो तो आपका पर्पज़ क्या है। अगर पर्पज़ आपका कभी आप किसी नेशनल पार्क में एंट्री करना, नेशनल पार्क कभी घूमने जाओ, उनके अक्सर क्या है बिल्डिंग वगैरह है, रेस्ट हाउस है, थोड़े वो अंदर होते हैं और ये उनकी एंट्री के लिए स्टार्टिंग के रोड होते हैं, फिर घूमने वगैरह के लिए वो अंदर जो भी पार्ट होगा उनका वो है। तो यहाँ पर जाओगे अक्सर इनके यहाँ फ्लावरिंग जैसी चीज़ें मिल जाती हैं, बहुत मस्त लगता है उनके अंदर एंट्री वाली जो चीज़ें हैं। तो वहाँ पर जो प्लांट लगाए गए हैं वो इस हिसाब से लगाए गए हैं कि फ्लावरिंग क्रिएट करें जिससे देखने में अच्छा लगे। वहाँ पर बबूल नहीं उगाए क्योंकि उनकी कोई सोशल डिमांड नहीं है वहाँ, वहाँ एस्थेटिक एस्पेक्ट है। तो आप प्लांट क्यों कर रहे हो, प्लांटेशन के पीछे पर्पज़ क्या है, उसकी कुछ डिमांड्स हैं, उन चीज़ों को ध्यान देना पड़ता है। नेक्स्ट है अपना सिल्वीकल्चरल एस्पेक्ट। इसमें एक चीज़ और छूट गई है, वो है कि जैसे कभी एग्जाम्पल में कोट करना हो आपको, तराई का पॉपुलर बता दिया, कश्मीर का सेलेक्स हो ही चुका अपना। ये ऑयल पाम प्लांटेशन है मणिपुर में।
इसे और एक बार देख लेना, सिर्फ उसमें एग्रो Forestry में इसे डिटेल में देखेंगे। वहाँ पर जो तुंगा सिस्टम है उसे शिफ्ट करने के लिए इसे किया जा रहा है ऑयल पाम की प्लांटेशन को। नेक्स्ट है सिल्वीकल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्पीसीज। कोई भी प्लांट स्पीसीज जो ग्रो कर रहा है उसकी कुछ पर्टिकुलर डिमांड्स है, रिक्वायरमेंट है, उसके कुछ इकोलॉजिकल रिक्वायरमेंट है, उसको कुछ ट्रीटमेंट देने पड़ते हैं सिल्वीकल्चरल के। जैसे कि वो लाइट डिमांडर है तो आपको उसे लाइट की कंडीशन प्रोवाइड करवानी पड़ेगी, वो शेड में नहीं उग सकता। दूसरा है कोई स्पीसीज को कोई साइट से रिलेटेड इशू है, वो कंकड़ वाली जो हार्ड पेन सॉइल है उसमें ग्रो नहीं कर सकता, उसे सॉफ्ट सॉइल चाहिए या ब्लैक सॉइल चाहिए। स्पीसीज की ग्रोथ रेट स्लो है या फास्ट है, आपको टिम्बर चाहिए दस साल में, वो दे रहा है चालीस साल में, नहीं काम हो पाएगा। और फिर वो स्पीसीज आप लगा दो आराम से स्टेबलाइज, मतलब उसकी जो सिल्वीकल्चरल रिक्वायरमेंट है उन्हें देखना पड़ेगा, वो आप उन्हें प्रोवाइड करवा सकते हो या नहीं। और फिर लास्ट फैक्टर अपना आता है इकोनॉमिक। देखो कोई भी चीज़ है आपको ये देखना होता है कि उसकी प्रोडक्शन में जो कॉस्ट है, जो कॉस्ट आप उसके इनपुट में लगा रहे हो, क्या उससे आपको आउटपुट वही मिल रहा है कि नहीं, बराबर आउटपुट मिल रहा है या आउटपुट अगर ज़्यादा रहेगा तो फ़ायदे में है, बराबर है तो एक टाइप से सस्टेनेबल है, काम चल सकता है, कम से कम आपका एम्प्लॉयमेंट तो जनरेशन हो ही रहा है। लेकिन अगर उससे कम हो रहा है, मतलब कॉस्ट बेनिफिट घटिया है, तो फिर वो प्रोजेक्ट फेल होने वाला है, पक्का है। तो ये इकोनॉमिक फैक्टर भी देखना होता है। फिर एक ये है कि आप जो प्रोड्यूस कर रहे हैं उसका मार्केट है कि नहीं, आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट कितनी है, आपका बजट कितना है, गवर्नमेंट ने कितनी फंडिंग की है, ये सारी चीज़ें हैं घूम फिर के इकोनॉमिक फैक्टर हैं जो किसी भी ट्री स्पीसीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ये बिल्कुल वैसे ही है कि, कि आप जाना तो इंडोनेशिया घूमने चाहते हो, मतलब टूरिज्म के लिए इंडोनेशिया जा रहे हो, लेकिन आपके पॉकेट में पैसा कितना है, तो उस हिसाब से हमें ट्री स्पीसीज प्रोडक्शन क्या वो सब चीज़ें बात की हैं। जब आपके पास पैसे ही नहीं है, फंड ही नहीं है, तो आप ग्रो कैसे करोगे। यहाँ पर अपना फैक्टर्स वाला पार्ट कवर हो चुका है। अब कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं। इन पॉइंट्स का पर्पज़ केवल यही है कि कभी-कभी इन पर क्वेश्चन आ जाते हैं और यूजुअली इन्हें हम अक्सर वैसे ही छोटी-मोटी जगह पढ़ते नहीं हैं, तो इन्हें एक साथ यहाँ पर करके रखा हुआ है। जैसे एक होता है हार्डवुड और सॉफ्टवुड के बीच का डिफरेंस, कि हार्ड, हार्ड, हार्ट नहीं, हार्ड और सॉफ्ट का एक, हार्ड और सैप दो टर्म अलग है, इस बात को ध्यान रखें। एक है हार्ड वुड और दूसरी होती है सैप वुड, ये दोनों टर्म अलग हैं।
यहाँ है हार्ड यानी कि कठोर एंड सॉफ्ट वुड। जो कॉनिफर्स हैं उनकी लकड़ी जो है वो काफ़ी सॉफ्ट होती है। सॉफ्ट का मीन्स बहुत ही हल्की होती है। आप उसे इजली अगर उसमें कोई निडल है उसे आप पेनिट्रेट करोगे तो इजली वो दो तीन हथौड़े में ही काम हो जाती है। जबकि जो अपने जो ट्रॉपिकल एरिया के जो ट्री है इनकी जो वुड है वो बहुत ही ज़्यादा हैवी होती है, बहुत ज़्यादा भारी होती है और डार्क कलर भी होती है काफ़ी ज़्यादा। बस इतने से एक अपना जो काम है वो हो जाता था। यहाँ जो हार्ड और सॉफ्ट वुड का जो एक इशू है इसे समझ लेते हैं ये क्या है। जैसे सपोज ये सॉफ्ट वुड ले लो, इसका जो बाहर का पार्ट है, जो लाइटर वाला पार्ट है, इसे बोलते हैं सैप, और जो अंदर का जो है हार्ट है, अंदर हार्ट है वो अंदर ही होता है, हार्टवुड दिल, तो वो है हार्टवुड सेंटर का पार्ट, उसमें भी इसी में भी वही है, ये है सैपवुड और ये जो डार्क पार्ट है इसे बोलते हैं हार्टवुड। तो हार्ड और सॉफ्ट के बीच का जो डिफरेंस है, कई बार टर्मिनोलॉजी आ जाती है, पता नहीं पड़ता कि ये क्या है, तो उसे समझो। एक और टर्म है इंडिजीनस वर्सेस एग्जोटिक का इशू चलता है अपने यहाँ। इंडिजीनस का मतलब है कि वो ट्री स्पीसी जो अपने नेचुरल एरिया में ग्रो करती है। अगर टेक्निकली बोला जाए, जैसे अपना टीक है, तो टीक जो है वो साउथ इंडिया के लिए इंडिजीनस है, और अगर आप नॉर्थ में लेके आ गए हैं तो टीक नॉर्थ के लिए एग्जोटिक हो गया। लेकिन अब गवर्नमेंट लेवल पे इतना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो आज के टाइम पे सभी कंट्री क्या करते हैं कि जो उनकी कंट्री की स्पीसीज है उनको वो बोलते हैं इंडिजिनस स्पीसीज, और जो कहीं बाहर से लेके आ गई हैं उन्हें बोल दिया जाता है एग्जोटिक। अब अपने क्वेश्चन जो आते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, इस पर क्वेश्चन भी आ जाते हैं कि जो इंडिजीनस हैं उसको हमें क्यों ग्रो करना चाहिए, क्योंकि आज के टाइम पे एग्जॉटिक एग्जॉटिक का बहुत ज़्यादा चल रहा है। तो इंडिजीनस स्पीसीज को क्यों ग्रो करना चाहिए या हमें क्यों प्रमोट करना चाहिए, तो उसके पीछे एक सीधा सा रीज़न ये है कि ये स्पीसीज हमारे यहाँ काफ़ी लंबे टाइम से ग्रो कर रही है, तो यहाँ के इकोसिस्टम में वो पहले से ही बहुत अच्छी तरह से स्टेबलाइज हो चुकी है, यानी कि उसने हमारा जो लोकल इन्वायरमेंट है उसे बहुत अच्छी तरह से अडॉप्ट कर लिया है। वो कंट्रोल है यहाँ, क्योंकि इंसेक्ट पेस्ट भी एक पूरी साइकिल बन चुकी है, तो वो स्पीसीज एक लिमिट से ज़्यादा इकोसिस्टम को हार्म नहीं पहुँचा पाती है। लोग जो है काफ़ी लंबे टाइम से इंटरेक्ट हैं, तो लोग उसे यूज कर रहे हैं, तो उसका मार्केट बन चुका है। हमें पता है कि ये जो स्पीसीज है इसके सीड कब प्रोड्यूस होंगे, हमें कैसे इसे स्टोर करना है, कैसे प्रोसेस करना है, इसका प्रोडक्शन कैसे करना है, यानी कि उसकी सिल्वीकल्चरल रिक्वायरमेंट हमें मालूम होती है, हमारे इकोसिस्टम के हिसाब से वो सही है, उसका मार्केट बन चुका है, और क्योंकि उसकी जो ग्रोथ वगैरह है वो चीज़ें हमें पता ही हैं, और उसके हिसाब से हमें उसके क्या बेनिफिट और हो सकते हैं, क्योंकि स्पीसीज अपने यहाँ लंबे टाइम से हो रही है तो उसकी जो भी पॉसिबल यूज हो सकते हैं वो सारी चीज़ें हमें पता होती हैं।
ये तो पॉइंट है एक साइड। एक पॉइंट ये है कि हमारी जो नेटिव फ्लोरा है, हमें कम से कम उन्हें भी तो बचाना है, जो बायोडाइवर्सिटी है वो भी कंजर्व करना है। तो यहाँ इंडिजीनस को प्रमोट करने का पर्पज़ में एक ये भी होता है कि हम अपनी नेटिव फ्लोरा को प्रमोट कर लेते हैं। दूसरा एक इशू आता है कि एग्जोटिक फिर क्या है। एग्जोटिक का मतलब जो स्पीसीज बाहर से लेके आप अपने यहाँ ग्रो कर रहे हैं। अब हम एग्जोटिक लेके कैसे आते, क्यों आते हैं, जैसे पॉपुलर है तो एग्जोटिक के ले आने के पीछे पर्पज़ होता है कि आपकी कुछ रिक्वायरमेंट है और जब आपको वो लोकल मार्केट या लोकल जो स्पीसीज हैं अपनी वो प्रोवाइड नहीं कर पा रही हैं, या वो क्वालिटी का जो टिम्बर या वुड या फाइबर जो आपको रिक्वायर है वो लोकल स्पीसीज से नहीं मिल पा रहा है, तब आप ढूंढते हो कि किसी बाहर से माल को मंगा लो। फॉर एग्जांपल जूनिपर्स है, इसमें पेंसिल इंडस्ट्री के लिए अपन पेंसिल बनाने के लिए ऐसी लकड़ी चाहिए होती है जिसके फाइबर बिल्कुल स्ट्रेट हो, स्ट्रेट फाइबर हो। यहाँ पर अगर ऊपर से चाकू रख दो तो वो बिल्कुल सीधा काट दे, वहाँ पर नोट जैसी कंडीशन तो कहीं मिले ही नहीं, मतलब फाइबर बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए। अब ऐसी लकड़ी हमारे यहाँ जो लोकल की कोई भी पेड़ नहीं देता है, तो फिर हमें वो एक जूनिपर्स की स्पेस है जैपोनिका के नाम से, उसे यहाँ इम्पोर्ट किया, उसे ग्रो करने लगे। फाइबर इंडस्ट्री के लिए हमें अपनी लकड़ी जो है, इनमें भी फाइबर है, जैसे बबूल है उसमें भी कोई भी पेड़ हो फाइबर तो होता ही है, लेकिन दिक्कत क्या है कि इनसे फाइबर से निकालना, इनकी लकड़ी से फाइबर को निकालना बहुत ज़्यादा केमिकल कंज्यूम करता है, क्योंकि इनके लिग्निन वगैरह बहुत ज़्यादा है। तो हम ऐसी लकड़ी चाहते हैं खासकर सॉफ्ट हो, जिससे उसमें उसके सिर्फ उस टिम्बर से फाइबर एक्सट्रैक्ट करना बहुत ही चीप जाए, सस्ता जाए। तो उसके लिए हम जनरली कॉनिफर्स जैसे पेड़ जो है सॉफ्ट वुड स्पीसीज हैं उनको यूज करते हैं, और उसकी लिस्ट में सबसे बेस्ट सुटेबल है वो है अपना पॉपुलर, इसलिए तराई रीजन में वो पॉपुलर की बम्बार हो रखी है। या फिर यूकेलिप्टस है, वो भी कोई बहुत भारी लकड़ी नहीं है, ठीक ठाक है, वो हार्ड और सॉफ्ट के बीच में लगभग कहीं पड़ जाती है, तो वो भी इसीलिए सुटेबल है, इसलिए यूज कर रहा है। या बम्बू क्यों यूज कर रहा है, क्योंकि वो सीधे सीधे फाइबर देता है, तो फाइबर एक्सट्रैक्ट करने पे जो केमिकल की बर्बादी है वो कम है। तो एग्जॉटिक स्पीसीज इसीलिए हम यूज करते हैं। तो एग्जॉटिक के फ़ायदे क्या हैं पहले वो देखते हैं। पहला तो ये है कि अगर हमें जब चॉइस ऑफ स्पीसीज करनी हो तो हमारे पास सपोज कोई लिस्ट थी तो देश की पचास या सौ स्पीसीज आप आ रही हैं। जब एग्जॉटिक की लिस्ट बनाओगे तो पूरी दुनिया भर की लिस्ट बना लेते हो, पूरी दुनिया भर की कंट्री। तो ये लिस्ट अपने पास यहाँ जहाँ अपने दो सौ पचास पे जा रहे हैं, यहाँ पर अपन चले जाएंगे सात हज़ार पाँच सौ, साढ़े सात हज़ार पे, बहुत बड़ी लिस्ट हो जाएगी। तो हमें वाइडर चॉइस मिल जाती है और फिर हमें कुछ अदर जो ज़रूरत है, फ्यूचर ज़रूरत है, उन्हें भी हम एक बार कंसीडर करके यहाँ पर उस हिसाब से देख सकते हैं। और ऐसा भी नहीं कि हम जब अपनी इंडिजीनस पे स्पीसीज करते रिसर्च करते हैं, वो भी स्पीसीज किसी अदर कंट्री की इंडिजीनस होगी, उनने भी उस पर कुछ रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया होगा, तो एक कंट्री के आर एंड डी को हम दूसरा कंट्री यूज कर लेता है। तीसरी बात देखो, ये जो स्पीसीज है, सपोज हमने यूकेलिप्टस को ऑस्ट्रेलिया से लेके आ रहा है इंडिया में, ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया में ये पूरे इकोसिस्टम में स्टेबलाइज है, उसके इंसेक्ट पेस्ट रहे होंगे। लेकिन जब आप उसे इंडिया में लेके आओगे तो यहाँ पर जो इंसेक्ट हैं वो उस पर अटैक नहीं करेंगे। नया नया पेड़ है तो उन्हें भी नए नए को समझ में नहीं आएगा, भाई इसे खाऊं या ना खाऊं, कहीं खा लिया इसे, इसकी पत्ती खा ली और मर गया तो। तो ये जो नई नई स्पीसीज आती है अगले लगभग बीस पच्चीस साल इस पर कोई ज़्यादा इंसेक्ट पेस्ट का अटैक नहीं होता है। हाँ ये है कि पच्चीस तीस साल बाद भी जो लोकल है, जैसे कोरोना से अब लोग कुछ समझते ही नहीं है उसको, कोविड को, वैसे ही हो जाता है कि पच्चीस तीस साल बाद इंसेक्ट पेस्ट भी है ना, वो भी बोलते हैं अरे कुछ नहीं, फालतू का पेड़ खाओ, मस्त खाओ इसे। तो जब इंट्रोड्यूस किया जाता है तो इनिशियल फेज में उसकी इंसेक्ट पेस्ट जो है वो बिल्कुल होते ही नहीं है। फिर टाइम के साथ पच्चीस तीस साल बाद ज़रूर छोटी मोटी डिसीज हो जाती है उसे, बट कोई मेजर कैजुअलिटी नहीं होती है। और मेजर लेवल पर पहुँचने के लिए कम से कम अगले सौ साल चाहिए होते हैं। जैसे कि यूकेलिप्टस है, जब हम लोगों ने इसे इंट्रोड्यूस किया था तो इसकी कोई इंसेक्ट पेस्ट ही नहीं थे। या फिर आपने अभी सुना होगा कि बहुत सारे अपने यहाँ वीड है, खरपतवार है, जैसे वो कांग्रेस ग्रास है, लेंटा लेंटाना कैमरा है। इन सब के साथ दिक्कत क्या है कि ये सब के सब एक्जॉटिक है और इनकी कोई इंसेक्ट पेस्ट इकोसिस्टम वाला सिस्टम अपने यहाँ है नहीं, तो इन पर कंट्रोल नहीं हो पाता है। नेक्स्ट है, क्योंकि ये हम जो सिलेक्ट कर रहे हैं तो ऑब्वियसली हम ऐसी ट्री स्पीशीज को लेके आएंगे जो फास्ट ग्रोइंग हो, उसके प्रोडक्टिविटी और प्रोडक्शन दोनों ही तेज़ी हो, तो जल्दी से प्रोडक्शन हमें मिल जाए, तो उस हिसाब से हम सिलेक्ट करेंगे। तो ये कुछ एडवांटेज है, लेकिन हमेशा यही नहीं होता है कि एडवांटेज ही होते हैं, कुछ उसके डिसएडवांटेज भी है। जैसे कि इकोलॉजी वाला सबसे कम डिजायरेबल है और ये कई बार एबनॉक्सियस हो जाते हैं, अपने लिए हार्मफुल हो जाते हैं। एक एग्जांपल है पॉपुलर का अपना, आपने केस सुना होगा जम्मू कश्मीर में जो श्रीनगर हाई कोर्ट है, यानी कि जम्मू कश्मीर का जो हाई कोर्ट है, उन्होंने 2015 में ये बोल दिया था कि जम्मू जो अपनी कश्मीर वैली है उसमें जितने भी पॉपुलर हैं उन सबको काट दो। रीज़न यही था कि पॉपुलर वही है जो अपने तराई रीजन वाला है वो कश्मीर तक है। तो यहाँ पर रीज़न ये था कि पॉपुलर जो है कोई भी ट्री है, ये अगर ट्री है इसकी होंगे क्या फ्लावर। अब जो फ्लावर है उससे निकलते हैं पोलन ग्रेन, पोलन ग्रेन। अब कश्मीर वालों की क्या है, पोलन ग्रेन आ जाते हैं हवा में, एयर में, और ये सुलग लेते हैं, एयर में है और सांस ली उसमें चलेगा। जैसे अपन यूजुअल भी अपने बहुत सारे पोलन ग्रेन को अपन एयर के साथ ब्रीथिंग में ले लेते हैं अंदर, और फिर वो निकल भी जाते हैं, फिर अंदर बॉडी में फिर वो बबल उसके साथ म्यूकस के साथ निकल जाते हैं। यहाँ पोलन ग्रेन के साथ क्या इशू है कि इनकी इतना सेंसिटिविटी क्योंकि नया नया आया है तो इनको वो अंदर ट्रैकिया में एलर्जी कर देता है, तो इन्हें अस्थमा अदर चीज़ों की समस्या आ रही है। तो इसलिए ये केस फाइल किया गया था और इसने हाई कोर्ट ने बोला कि ये सभी को निकाल दो यहाँ से, क्योंकि इकोलॉजी के हिसाब से सिस्टम से हिसाब से फिट नहीं बैठता।
हालाँकि अभी जस्ट एक करंट अफेयर के लिए अभी भी यही केस चल रहा था कि जैसे ही अभी वो काटने का तो बोल दिया, लेकिन कॉमर्शियल एस्पेक्ट इतने थे कि वहाँ की लोकल गवर्नमेंट उस मुद्दे को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाई पहले। अभी जब यूनियन टेरिटरी बन गई और ख़ासकर कोविड के केस जब राइज हो गए तो यहाँ इशू ये हुआ कि जो पोलन ग्रेन है वो कोविड को स्प्रेड करने में हेल्प कर सकते हैं। तो इसलिए फिर वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन ने एक नोटिस निकाला और लगभग 16 से 20 मिलियन, 16 से 20 मिलियन मतलब लगभग डेढ़ से दो करोड़ पेड़ों को काटने का प्लांटेशन वर्क का स्टार्ट कर रहे थे। लेकिन जैसे ही इन्होंने कटाई शुरू की फिर कोई चला गया या फिर शायद अथॉरिटी गई थी क्लैरिफिकेशन के लिए कुछ के लिए कि भाई ये जो प्लांट है ना हम काटना चाहते हैं ये वगैरह वगैरह। तो इस टाइप का भी फिर केस राइज हुआ उसका। एक बात और, ये उसे नाम बोलते हैं रशियन पॉपुलर। ये रशियन पॉपुलर एक बहम पड़ गया कि ये रसिया का, ये रशियन पॉपुलर का मतलब ये नहीं कि ये रसिया से आया है, ये आया तो यूएसए से ही है, यूएसए का ही है, लेकिन लोकल में से रशियन पॉपुलर बहुत ज़्यादा नाम बोल देते हैं इसे। ज़्यादा न्यूज़ डिटेल में पढ़नी है तो ये लिंक यहाँ दे दी गई। तो ये एक डिसएडवांटेज आपको समझ में आ गया। दूसरा एक डिसएडवांटेज का जो एग्जाम्पल है वो अपने साउथ का है। साउथ में एक दो साल पहले अपना यूपीएससी के प्रीलिम्स में भी एग्जाम्पल आया था, क्वेश्चन आया था। ये प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा, सिनरेरिया नहीं, प्रोसोपिस सिनरेरिया होती है खिचड़ी जो अपने यहाँ इंडिजिनस है राजस्थान का। ये जो जूलीफ्लोरा है मस्किट बीन बोलते हैं, इसे 1985 में राजीव गांधी जी ने जो अपने एयर सीडिंग की गई थी इसकी, किसमें, जैसे अपना चंबल वाला रीजन है, राजस्थान का अरावली है, वेस्टर्न घाट है, और शायद है अपने जो हैदराबाद के आसपास जो थोड़ा ड्राउट प्रोन एरिया है, सूखा प्रभावित एरिया है, उसमें इसे थोड़ा किया गया था। पर्पज़ ये था कि ये जो है ऐसी हार्डी कंडीशन में भी काफ़ी अच्छी तरह से ग्रो कर जाता है, सॉइल को बॉन्ड करके रखता है और <clears throat> प्रोडक्शन जो इसका ठीक ठाक है वहाँ की इकोलॉजी को मेंटेन कर देता है। लेकिन इसके साथ दिक्कत यही है कि बाहर की स्पीसीज है तो इसकी ज़्यादा बीमारियाँ, इंसेक्ट पेस्ट अटैक वगैरह इस पर कुछ होते नहीं है, तो ये इकोसिस्टम में कंट्रोल नहीं हो पाता है और ये वहाँ पर एबनॉक्सियस हो जाता है। तो साउथ में भी यही एबनॉक्सियस हो गया है। इसके साथ दिक्कत है कि ये कोई इसे कंट्रोल नहीं कर पाता है क्योंकि इकोसिस्टम में कोई इसको कंज्यूम करने वाले नहीं है, ना तो एनिमल खाते हैं इसे, ना ही कोई इंसेक्ट पेस्ट। तो इसका रिजल्ट ये हो रहा है कि ये वहाँ के लोकल जो एरिया है वहाँ पर जैसी कोई स्पीसीज गायब होती है ये उसकी जगह ले लेती है। धीरे धीरे करके उनके जो वाटर वाले जो हैं, जैसे कि नदी है, तालाब है, नहर है, उनके आसपास की जो इकोलॉजी इकोसिस्टम में यही ये पूरा हो गया है, अदर ट्री स्पीसीज गायब हो गया है।
उसका रिजल्ट क्या हो रहा है कि ये इकोसिस्टम में रिक्वायर भी नहीं है और पूरे में यही डोमिनेंट होता जा रहा है, जिससे लोकल इकोसिस्टम कोलैप्स हो रहा है। प्लस ये वाटर जो है उसको भी इवेपोरेशन करता है, ट्रांसपिरेशन करता है स्टोमेटा के थ्रू, तो वाटर को भी सुखा रहा है। तो इस चक्कर में फिर वहाँ पर केस फाइल किया गया था, दिसंबर 2016 का केस है, शायद 17 में आया था प्रीलिम्स में, ये मद्रास हाई कोर्ट का केस है कि ये जो स्पीसीज है ये ऑब्नॉक्सियस है और इसे यहाँ से हटाओ। तो ये दो सीधे सीधे बहुत अच्छे एग्जाम्पल हो गए। तीसरा है जब किसी प्लांट को, जैसे यूकेलिप्टस ही ले लो, उसे जब ऑस्ट्रेलिया से ले आया गया था तो ऐसा नहीं है कि वहाँ से ले आया और सीधा यहाँ रोड पर उतार दिया। उसे इंट्रो, जो प्लांट है उनके इंट्रोडक्शन का एक तरीका है और वो इंट्रोडक्शन में उसे टाइम लगता है, 10-15 साल का टाइम लगता है। एक दो पीढ़ी उसकी जो है जनरेशन है वो लेबोरेटरी में या जो अपने बॉटनिकल गार्डन है उसी में रखते हैं उसे। तो ये जो इंट्रोडक्शन का है वो काफ़ी लंबा टाइम वाला है प्रोसेस है। और एक समस्या और है, अक्सर इनके जो सीड होते हैं वो नेचुरली वायबल नहीं होते हैं। जैसे यूकेलिप्टस है, सबसे बेस्ट एग्जांपल क्यों है यूकेलिप्टस, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया से जब इसे लेके आया गया था तो ये नीलगिरी में इंट्रोड्यूस किया गया फर्स्ट टाइम, इसलिए लोकल में इसका नाम है नीलगिरी। ये नीलगिरी रेंज कंडीशन इसके लिए सही है, सुटेबल है, वहाँ पर तो ये नेचुरल प्रोपोगेट कर जाता है, लेकिन अगर अपन कहीं और लगा दो यूकेलिप्टस को तो ये लगाना पड़ता है, ये उसके जो सीड प्रोड्यूस हुए हैं वो नीचे ज़मीन पर गिर करके जर्मिनेट नहीं हो पाते हैं, क्योंकि उनके हिसाब की यहाँ कंडीशन नहीं है। तो इसका जो सीड वो है वो उतने वायबल नहीं होते, प्रोडक्शन तो होता है लेकिन उतना वायबल नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो इसके डिसएडवांटेज वगैरह हैं, उन्हें देख लीजिए एक बार। फिर अपने इसके कुछ एग्जाम्पल्स है, एक लिस्ट है। अब आप एमसीक्यू एग्ज़ाम दे नहीं रहे हो तो इस टाइप की लिस्ट को रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, बस कुछ एग्जाम्पल रख लो, कभी एग्जाम्पल कोट करने के काम में आ जाता है। जिसमें एक तो है अपना अकेसिया टॉर्टलिस, ये इजराइल से आया था। कैजुराइना है, इसे इंडोनेशिया से, ये इंडोनेशिया जो ओशिनियन रीजन है उसमें ग्रो करता है, लेकिन अपने यहाँ इंट्रोडक्शन इसका इंडोनेशिया के एक जो आइलैंड है ऑस्ट्रेलिया की तरफ उससे इंट्रोड्यूस किया गया था। यूकेलिप्टस, ये याद रख लो कि ये भाई ऑस्ट्रेलिया से आया है, बस इतने से अपना काम हो जाता है। एक है सेलेक्स, सेलेक्स अपना यूरोप का है और पॉपुलर अपना यूएसए का, पॉपुलर यहाँ पर होगा, ये है पॉपुलर, ये नॉर्थ। बस ये पांच याद रख लो, बहुत है, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं पड़ती अपन को कभी। एक है अपना यूकेलिप्टस वाला जो केस है, थोड़ा यहाँ डिटेल है कि हमने भाई यूकेलिप्टस को क्यों इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में, इसकी क्या कंट्रोवर्सी, इसे देख लेना। मैं बेसिक थीम बता देता हूँ। स्टार्टिंग में यूकेलिप्टस को जब इंट्रोड्यूस किया गया तो ये कहाँ, वेस्टर्न घाट नीलगिरी में क्यों किया गया था, क्योंकि वेस्टर्न घाट में रेनफॉल ज़्यादा होती थी। तो अक्सर क्या है कि उनकी जो पहाड़ी एरिया है, ये अपना ये वाले जो नीलगिरी के रीजन है, इनमें वाटर की वजह से दलदल जो अपन बोलते हैं वेटलैंड बहुत ज़्यादा थे।
अब अगर आपके रास्ते में आपको यहाँ पर कोई बहुत ही बेटर फॉरेस्ट मिला है जिसके पेड़ों को काट के आप यूटिलाइज कर सकते हो, और यहाँ पर है वेटलैंड, तो वो रास्ता नहीं देते, वहाँ से आप रास्ता नहीं बना सकते हो। तो जो ब्रिटिश थे वो तो वैसे भी जंगल को कहीं छोड़ने वाले नहीं थे, तो उन्होंने क्या किया कि ये वेटलैंड को सुखाने के लिए यूकेलिप्टस को इंट्रोड्यूस किया गया था कि इस रीजन में यूकेलिप्टस लगा देंगे, अगले पंद्रह, दस पंद्रह सालों में ये पूरे वेटलैंड को साफ़ कर देगा। जब यहाँ पर मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगी तो यहाँ पर रास्ता बना करके पीछे के जो फॉरेस्ट है उसे काट के हम एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। तो ये इसलिए हमने यूकेलिप्टस को इंट्रोड्यूस किया। इसके अलावा इसकी और भी चीज़ें हैं। आज के टाइम पे हम पेपर इंडस्ट्री में से बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, उसके पीछे क्या रीज़न है? पहले के रीज़न छोड़ दो जो ऑब्जेक्ट था इंट्रोडक्शन का, अब रीज़न क्या है, इसकी ग्रोथ रेट दस साल में ही प्रोडक्शन दे देता है। टीक लगा दो चालीस साल लगते हैं, ये दस साल में दे देता है, तेज़ी से ग्रो करता है, दूसरे जानवर ज़्यादा कोई नुकसान पहुंचाते नहीं है, बीमारियां इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, ग्रेजिंग ब्राउजिंग कोई कोई पत्ती खा जाए इसकी नहीं खाता। ये वजह है कि इसलिए हम इसे यूज करते हैं। दूसरा, इसके फाइबर जो है वो इजीली एक्सट्रैक्ट हो जाते हैं, केमिकल कम लगते हैं, तो इकोनॉमिकली वायबल है। और क्योंकि ऑस्ट्रेलिया से, ऑस्ट्रेलिया इंडोनेशिया वगैरह जो रीजन है, इनने काफ़ी इसे रिसर्च किया, ग्लोबल लेवल पे पॉपुलर है यूकेलिप्टस, तो लगभग हर मेजर कंट्री ने इस पर रिसर्च किया है, तो ग्लोबल लेवल पे इसकी जो वैरायटी है वो आसानी से अवेलेबल है, तो इसलिए ये थोड़ा ज़्यादा यूज करते हैं। फिर इसकी कंट्रोवर्सी के इशू आते हैं। इसका सबसे पहला इशू इसके वाटर के साथ है। एक यूकेलिप्टस का जो पेड़ है कम से कम 40 से 50 लीटर पानी एक दिन में उड़ा ही देता है। ये तो मिनिमम है, मैक्सिमम तो छोड़ ही दो, इसकी अलग स्पीसीज के हिसाब से अलग अलग होता है। अब इसका रिजल्ट ये है कि अगर आपका फार्म है, जैसे आपका ये फार्म है और यहाँ आपका पड़ोसी का फार्म है, आपने को पड़ोसी काफ़ी दिनों से परेशान कर रहा था, सुबह सुबह गले आ रहा था, आपने यूकेलिप्टस की प्लांटेशन अपनी बॉर्डर पर कर दी, बस आपका काम हो गया। ये यूकेलिप्टस क्या है कि यहाँ पर भले ही अंदर है लेकिन इसकी रूट अंदर जाएंगी, रूट फैलेंगी। ये जो पूरा रीजन है इसके में, इस पूरे रीजन में ये कुछ भी उगने नहीं देगा, यानी कि इसका ये एरिया जो है वो सुखा देगा। किस रिस्पेक्ट में? एक तो पानी पूरा ही खा जाएगा, दूसरा ये जो ऊपर से लीफ लिटर गिराएगा, जो पत्तियां गिरेंगी वो भी एलीलोपैथी करती हैं, तो वो भी ग्रो नहीं करने देता, तो वो परेशान रहेगा। हालांकि इसका खामियाजा आपको भी भुगतना पड़ेगा, लेकिन क्या है कि दूसरे के दुख से ज़्यादा मज़ा आता है लोगों को, खुद के दुख से नहीं। तो वो है एग्जाम्पल रहेगा, याद रहेगा। चलो आगे चलते हैं इसमें। अब इस पर कुछ क्वेश्चन है अपने, उन्हें देख लेना एग्जॉटिक के, जैसे कि write problem and prospect exotic के, वो प्रॉब्लम सिंपल सी चीज़ें आती हैं, वही कि एग्जॉटिक को हम वाइड वाइडली यूज कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि भाई हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसके एडवांटेज डिसएडवांटेज, या फिर आपसे कमेंट करने को पूछ दिया तो एग्जॉटिक क्या है, तो उसकी डेफिनेशन लिखो और फिर उसके एडवांटेज डिसएडवांटेज वगैरह से काम हो जाता है। नेक्स्ट अपना आता है एक टर्म और है cover crop and nurse crop, ये दो टर्म है।
पहले नर्स क्रॉप समझते हैं। नर्स का मतलब क्या है? मेडिकल में नर्स क्या होती है? जो अपने जो बच्चे हैं या कोई भी है उसको प्रोटेक्ट करे, उसे न्यूट्रिएंट दे, उसे प्रोटेक्ट करे, मतलब जो बाहर की कंडीशन है जो उसे हार्म पहुंचा सकती है उनसे प्रोटेक्ट करे। अब कुछ स्पीसीज है अपने, जैसे कि टीक है, टीक और साल की सीडलिंग है, जो नए नए पौधे हैं बिल्कुल लगाए लगाए हैं। कोई ऐसा फार्म एरिया है जहाँ फ्रॉस्ट पड़ता है, आप टीक और साल को यूपी में लगा रहे हो जहाँ फ्रॉस्ट पड़ जाता है, फ्रॉस्ट इनको नुकसान पहुँचा सकता है। तो आप क्या करोगे, इनिशियल फेज में ये नहीं झेल सकते, बाद में दो तीन साल की क्रॉप होने के बाद इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन इनिशियल में नहीं झेल सकते। तो आप क्या करोगे कि टीक की प्लांटेशन से पहले वहाँ अरहर या कैस्टर इनकी इनकी क्रॉप ले लोगे, और जब इनकी प्लांट खड़े होंगे, जैसे कैस्टर के प्लांट खड़े हैं उसके नीचे इसके प्लांट लगा दोगे, तो एक टाइप से कैस्टर की पत्तियों से यहाँ की सॉइल की फर्टिलिटी बनी रहेगी, इसको एक प्रोटेक्शन मिल जाएगी, ना केवल सन से बल्कि फ्रॉस्ट वगैरह से। और जैसे ही इनका एक जो पीरियड है वो कंप्लीट हो जाए हम इसको उड़ा देंगे। तो ये क्या रही नर्स क्रॉप। वैसे ही हम यहाँ पर मेलाइना अर्बोरिया को भी लेते हैं डाप्टेरोकार्पस टर्मिनेटस के लिए। आपको इतने एग्जाम्पल की ज़रूरत नहीं है, एक सिंपल सा याद रख लो, टीक और साल और इधर कैस्टर कर लेना, काम हो जाता है। नर्स क्रॉप का मतलब एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए क्रॉप लगाते हैं और जैसे ही उसका ऑब्जेक्टिव ख़त्म हो जाता है हम उसे निकाल देते हैं। दूसरी आती है कवर क्रॉप। कवर क्रॉप अपन जो मेन क्रॉप है, यहाँ देखो नर्स क्रॉप अपनी मेन, ये मेन क्रॉप है उसके ऊपर होती है और कवर क्रॉप है वो उसके नीचे है। कवर का मतलब क्या, किसी को ढकना। होता क्या है कि जनरली हम जहाँ प्लांटेशन वर्क करते हैं, पेड़ लगाने के बाद भी ऐसा बहुत सारा स्पेस है, एरिया है जो ओपन रहता है, खाली रहता है। अब अगर आप वहाँ पर ऐसे ही खाली छोड़ दोगे तो दो लॉस होंगे, या तो वहाँ वीड ग्रोथ कर जाएंगे और वीड आपके प्लांट के लिए लॉस पहुँचाएंगे, या फिर जब ऊपर से रेनफॉल होती है तो जो ओपन एरिया है वहाँ से सॉइल एरोजन हो जाएगा और वो सॉइल की फर्टिलिटी रिड्यूस होगी। तो आप वहाँ पर ऐसी कोई क्रॉप लगा देते हो, छोटी मोटी घास वगैरह है, जो कंपटीशन भी ना दें इसे और सॉइल एरोजन को रोक के, तो वो सॉइल सरफेस को कवर कर रही है, इसलिए उसे बोलते हैं कवर क्रॉप। इसी टाइप का एक नेक्स्ट टर्म है फास्ट ग्रोविंग और स्लो ग्रोविंग स्पीसीज का इशू आता है। फास्ट ग्रोविंग के लिए देखो कोई क्राइटेरिया, स्टैंडर्ड क्राइटेरिया नहीं है। उनने एक नॉर्मल सी अपन ने बोल रखा है कि अगर कोई प्लांट जो है वो आपको 10 metre cube per hectare per year, इतना ये जो डाटा है, डिजिट है, इसका इतना या इससे ज़्यादा प्रोडक्शन अगर देता है तो हम उस स्पीसीज को फास्ट ग्रोविंग मान लेंगे।
अब कई बार क्या है कि कुछ प्लांट है जिन्हें आपने इस साल लगाया है, दो साल पुराने प्लांट है, वो तो नहीं दे सकते इतना। तो फिर उसका एक क्राइटेरिया ये है कि अगर कोई प्लांट की जो हाइट ग्रोथ है वो अगर साठ सेंटीमीटर पर ईयर से ज़्यादा होती है तो हम उसे फास्ट ग्रोविंग मान लेते हैं, और जो इसमें कैटेगरी में फिट नहीं बैठते हैं उन्हें स्लो ग्रोविंग बोल देते हैं। इसमें एक थोड़े ड्रॉबैक ये भी है इसके कि जो फास्ट ग्रोविंग है, कोई भी पेड़ ले लो, जब वो एक मैच्योरिटी पे पहुंच जाता है तो उसमें इतना बड़ा साइज हो जाता है उसका भी कि वो जनरली इस डाटा को कवर कर लेता है। तो कुछ स्पीसीज हैं जैसे कि यूकेलिप्टस पॉपुलर है, ये तो स्टार्टिंग से ही फास्ट ग्रोविंग होती है, और अपने यहाँ इंडिजिनस स्पीसीज भी है, वो स्टार्टिंग में ना सही, वो तीस साल चालीस साल बाद वो इस कैटेगरी में आ ही जाती है। तो बस एक क्राइटेरिया याद रखो इस पर क्या है फास्ट ग्रोविंग क्या है, बस काम हो जाता है। अपना बस इशू रहता है, जो क्वेश्चन आते हैं वो है फास्ट ग्रोविंग के साथ इशू चैलेंजेज। तो अपना देखो फास्ट ग्रोविंग लगाते क्यों हैं, क्योंकि हमें जो भी पेड़ लगाया जल्दी से जल्दी उसका प्रोडक्ट मिल जाए, यानी कि यील्ड मिल जाए, यील्ड जल, यील्ड मिले और जल्दी मिले और ज़्यादा मिले, तो इससे हमें क्या इकोनॉमिकल है वो। दूसरा, इंडस्ट्री की जैसे जैसे ग्रोविंग डिमांड हो रही है, अपनी स्लो ग्रोविंग काम नहीं कर पाते हैं, इन्हीं से काम लेना पड़ता है। और क्या है कि इनका जो प्रोडक्शन है, जैसे टीक है, टीक को हमने लगा दिया आज, चालीस साल बाद देखा, तीस साल हमने उसको बहुत अच्छी तरह से प्रोटेक्ट किया, थर्टी वन ईयर में कोई इंसेक्ट पेस्ट अटैक कर देता है और वो टीक पूरा साफ हो जाता है। जबकि ये दस साल की क्रॉप है तो चांसेस जो डैमेज के हैं वो कम है कंपेयर टू चालीस साल की टीक के कंपेयर में, तो इसलिए फास्ट ग्रोविंग सुटेबल है। लेकिन इनके डिसएडवांटेज भी है। देखो जब जो काम जल्दी जल्दी में किया जाता है ना वो बहुत अच्छा नहीं होता है। तो यहाँ पर भी वही है कि पूर फिजिकल है, इनकी फिजिकल और मैकेनिकल प्रॉपर्टी बहुत अच्छी नहीं होती है। अक्सर इनमें डिफेक्ट आ जाते हैं, सॉइल को ये बहुत तेज़ी से, क्योंकि ज़्यादा ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो सॉइल को एक टाइप से एग्जॉस्ट कर देते हैं, बस इनकी वही है। और नेक्स्ट है ये इंसेक्ट पेस्ट वगैरह है, उनसे ज़्यादा कुछ रेजिस्टेंस है नहीं, ये सारी इनकी समस्या है। यहाँ पर अपना ये जो चॉइस ऑफ स्पीसीज वाला चैप्टर था वो हो गया कंप्लीट। अगला अपना चैप्टर आएगा सीड supply. इसमें बेसिक तो हम यही समझेंगे पहले कि आखिर हमें सीड की ज़रूरत क्या है। जैसे आज के टाइम पे बहुत सारे प्रोटेक्शन वर्क चल रहे हैं, और प्रोटेक्शन मीन्स जैसे एफोरेस्टेशन है, रिफॉरेस्टेशन वर्क चल रहा है, ग्रीन हाईवे प्रोजेक्ट है, उसके आपके जो हाईवे है, हाईवे के दोनों साइड में आपको प्लांटेशन करनी है, तो इस टाइप की कंपा की प्लांटेशन है। तो ऐसी प्लांटेशन वर्क जो है उसके लिए आपको सीड चाहिए। या तो सीड की आप डायरेक्ट सोविंग कर सकते हैं, या सीड को फिर नर्सरी में लेके जाएंगे, नर्सरी, और फिर नर्सरी के थ्रू प्लांटेशन यहाँ पर लेके आएंगे। तो इस टाइप की आपको प्लांटेशन वर्क में इनकी रिक्वायरमेंट है।
दूसरा है कंजप्शन भी एक पर्पज़ है। कंजप्शन कैसा, जैसे ह्यूमन कंजप्शन है, बहुत सारे ट्री स्पीसीज है जिनका हमें मेडिसिनल प्रॉपर्टी है या एज ए फूड यूज कर लेते हैं, तो हम वहाँ पर भी इन्हें एक एस्पेक्ट में देख लेते हैं। तो ये आ रही हमारी रिक्वायरमेंट। अब देखो इससे पिछले चैप्टर में चॉइस ऑफ स्पीसीज में हमने क्या सिलेक्ट कर लिया, एक कोई पर्टिकुलर ट्री स्पीसीज, ये पेड़ ले लिए, हमने इसे आइडेंटिफाई कर लिया कि हाँ हमें टीक के सीड चाहिए या साल के सीड चाहिए। चलो हम इसे टीक ले लेते हैं कि हमें टीक के सीड कलेक्ट करने हैं। अब टीक में भी फिर हम चॉइस ऑफ स्पीसीज में क्या होता है, इसमें ये जन उसका ट्री ब्रीडिंग का पार्ट है कि इसमें टीक में भी बहुत सारे इसके जो वैरायटी होती हैं उनमें से एक पर्टिकुलर सुटेबल वैरायटी को सिलेक्ट कर लेते हैं। फाइनली आइडेंटिफाई हो गया कि हमें ये पेड़ से सीड कलेक्ट करना है। ओके, अब सीड supply ये जो अपना चैप्टर है इसमें इसके आगे के स्टेप आएंगे। सबसे पहला मेथड आएगा कि इस पेड़ से सीड कैसे कलेक्ट किया जाए, यानी कि ट्री से सीड कलेक्शन कैसे किया जाता है, तो कलेक्शन के मेथड को स्टडी करेंगे। फिर क्योंकि जो सीड कलेक्ट करते हैं वो बिल्कुल प्योर नहीं होते हैं, अक्सर उसमें कुछ ऐसे सीड होंगे जो ओवर मैच्योर हैं या डेड हो चुके हैं या कुछ इमेच्योर सीड हैं, कुछ धूल धक्कड़ कंकड़ वगैरह भी पत्थर आ जाते हैं उसमें, तो फिर हमें उसकी प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। फिर प्रोसेसिंग करने के बाद हम उसे स्टोर करके रख लेते हैं। क्यों? क्योंकि ऐसा नहीं है कि ज़रूरत उसकी हल कलेक्ट किया और हाल ही उसे यूज कर लिया। कई बार ऐसा होता है कि गुड सीड ईयर में कलेक्ट करते हैं और अगले आठ दस साल हमें रिजर्व करके रखना होता है, क्योंकि गुड सीड ईयर की वायबिलिटी बहुत अच्छी है, तो इन्हें स्टोर करके रखते हैं। तो यहाँ पर स्टोरेज और स्टोरेज से रिलेटेड समस्याएं, वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। इसके बाद जब स्टोरेज के बाद जब हम सीड को यूज करते हैं डायरेक्ट या नर्सरी के लिए, तो यहाँ पर हम सीड को कुछ ट्रीटमेंट देते हैं जिससे इसकी जो क्वालिटी है वो और इम्प्रूव हो जाए, प्रोटेक्शन इसकी जो है इंसेक्ट पेस्ट के अटैक्स हैं वो रुक जाएं इस पर। तो सीड ट्रीटमेंट को डिस्कस करेंगे। लास्ट में आता है सीड टेस्टिंग और सीड सर्टिफिकेशन। ये टेस्टिंग का पर्पज़ है कि जब हम सीड सोविंग करते हैं तो हमें एक्चुअल में पता होना चाहिए कि हमें कितने सीड चाहिए, क्योंकि सपोज सीड जर्मिनेशन की बात की जाए, अपन को सौ सीड अगर ग्रो करते हैं उसमें से पचास परसेंट ही सीड जर्मिनेट हो पाते हैं, यानी कि उसका जर्मिनेशन परसेंटेज है फिफ्टी परसेंट। तो आपको जितना भी सीड रिक्वायर है, सपोज़ आपका एक, एक हेक्टर का एरिया है जिसके लिए आपको हंड्रेड सीड की रिक्वायरमेंट है, तो आप वहाँ टू हंड्रेड सीड को यूज़ करोगे क्योंकि फिफ्टी परसेंट ही जर्मिनेट हो पाएंगे। तो इस हिसाब से आपको सीड टेस्टिंग के कुछ मेथड्स हैं उनको देखना होता है। यहाँ सीड टेस्टिंग अपने लिए इम्पोर्टेंट नहीं है।
खासकर आईएफएस एग्जाम में अभी तक पिछले 15-20 सालों में ऐसे कोई क्वेश्चन आए नहीं है, तो इसका जस्ट एक छोटा सा रिव्यू करेंगे बस, इससे ज़्यादा देखने की ज़रूरत है नहीं। नेक्स्ट इसमें आएगा सीड सर्टिफिकेशन। आज के टाइम पे सीड एक कॉमर्शलाइज हो गया है, खासकर एग्रीकल्चर में तो पूरा सीड सर्टिफिकेशन चल रहा है, लेकिन Forestry में ये उतना प्रॉपर वे में नहीं हो पाया क्योंकि इसका प्राइवेट सेक्टर अभी बहुत ही छोटा है, ना के बराबर है इंडिया में। तो सीड सर्टिफिकेशन का प्रोसेस चल रहा है। सीड सर्टिफिकेशन को यहाँ स्टडी नहीं करेंगे, ये tree improvement and seed tech के नाम से इसी पेपर वन का सेक्शन बी है, वहाँ डिस्कस करेंगे सीड सर्टिफिकेशन वगैरह के मुद्दे को। तो इस चैप्टर में बेसिकली हम लोग सीड कलेक्शन है, सीड प्रोसेसिंग है, स्टोरेज और ट्रीटमेंट तक, यही चार मुद्दे हैं अपने जिन्हें प्रॉपरली डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे सीड कलेक्शन को, जिससे अपन को कलेक्ट करना है। अब आपने देखो चॉइस ऑफ स्पीसीज आप देख चुके हैं, जैसा मैंने बोला कि आपने स्पीसीज तो सिलेक्ट कर ली, लेकिन उस स्पीसीज के जैसे टीक को सिलेक्ट कर लिया, टीक की बहुत सारी वैरायटी होंगी, उन वैरायटी में से कौन सी वैरायटी आपके लिए सूटेबल है, ये अपना मुद्दा है ट्री इम्प्रूवमेंट का। उसमें अपन जो उनके प्रोवेंशियल ट्रायल है, पहले प्लस ट्री करेंगे, फिर मतलब फिजियोलॉजिकली सुपीरियर देखेंगे, फिर उसका जेनेटिकली टेस्टिंग की जाएगी, प्रोवेनेंस ट्रायल वगैरह है, प्रोजेनी टेस्टिंग है, वो सारी चीज़ें करके हम उसे सेलेक्ट एक पर्टिकुलर ट्री स्पीसीज को सेलेक्ट कर लेते हैं। इन सारी चीज़ों को अपन लेटर फेज में डिस्कस करेंगे, ज़्यादा याद नहीं रहेंगी अभी। जब आपने एक बार इसे डिसाइड कर लिया, इसके बाद फिर आप ये देखोगे कि आपको एक्चुअल में सीड की रिक्वायरमेंट कितनी है। आपको अगर चार हेक्टेयर में करनी है तो आप चार बोरा सीड चाहिए या एक ट्रक सीड चाहिए, आपकी सीड की रिक्वायरमेंट कितनी है। तो रिक्वायरमेंट को यहाँ से देख लेते हैं, ये अपना सीधा सा फार्मूला है, इससे अपन एक बार समझ लो इसे और काम हो जाता है, ज़्यादा कुछ इसमें पचड़े में जाने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें वही चीज़ें होती हैं कि ये कितनी मॉर्टेलिटी परसेंटेज कितनी है, नंबर ऑफ सीड इन एक के जी में कितना है, जर्मिनेशन परसेंटेज कितना है। जर्मिनेशन परसेंटेज का मतलब सौ सीड लगाओगे, अगर आप सौ सीड को पानी दे दो तो उनमें कितने परसेंट जर्मिनेट होते हैं। तो अब इसलिए अगर जर्मिनेशन परसेंट पचास परसेंट है तो आपको डबल नंबर में चाहिए सीड, या जर्मिनेशन परसेंट हंड्रेड परसेंट तो सौ प्लांट के लिए सौ सीड ही रिक्वायर है। तो वो सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। और ये फिर कॉमन सी चीज़ है कि कितने स्पेसिंग पे आप लगा रहे हो, कॉमन अपनी नॉर्मल सी चीज़ें समझते हो आप। इस पर दो क्वेश्चन आए हैं इस टाइप के सीड रिक्वायरमेंट पे, एक बार इन्हें हैंडल करिए, सॉल्व करिए, अगर इसमें रिक्वायर होती है तो फिर आप पूछ सकते हैं, फिर इसका सॉल्यूशन आपको दे दिया जाएगा। दूसरा अपना मुद्दा आएगा इसमें, नेक्स्ट थर्ड आएगा अपना टाइम ऑफ सीड कलेक्शन, देखो आपको पता है कि आपने कौन सी ट्री स्पीसीज से कलेक्ट करना है, आपको ये मालूम है कि आपको कितनी बोरे सीड की रिक्वायरमेंट है। अब अपने पास इशू है कि किस टाइम पे हमें सीड कलेक्ट करना है उस प्लांट से। तो टाइम ये भी देखा जाता है कि गुड सीड ईयर में अगर करें तो ज़्यादा बेटर है। क्यों? क्योंकि गुड सीड ईयर के जो सीड होते हैं उनकी जर्मिनेशन परसेंटेज बहुत अच्छा है, वायबिलिटी परसेंट बहुत अच्छा है और एक्चुअल में वो सीड हेल्दी भी बहुत ज़्यादा होते हैं। और अगर आपने कुछ उल्टा सीधा ले लिया, कभी नॉन सीड ईयर में ले लिया, तो उनकी परसेंटेज बहुत कम होता है। मतलब फिर क्या है कि सौ सीड कलेक्ट किए, बीस जर्मिनेट हो रहा है, अब आपको तो पता नहीं है, आपने सौ के सौ लगा दिए, तो उससे जो अपना वर्क फोर्स है, लेबर फोर्स है, उसका बर्बादी बहुत ज़्यादा होती है। फोर्थ पिलर रहेगा मेथड ऑफ सीड कलेक्शन, ये इंपॉर्टेंट है अपने लिए। ट्री से सीड कलेक्शन के बेसिकली तीन मेथड हैं। एक तो ये है कि हम ट्री के नीचे जाते हैं और वो जो नीचे गिरे हुए पेड़ सीड है उन्हें कलेक्ट करके लेके आ जाते हैं। अब उसके क्या लॉस है कि देखो नीचे जो है सीड जो नीचे गिरे हुए हैं वो ऑब्वियसली मैच्योर होकर के गिरे हैं, तो पॉजिटिव तो ये है कि हमें मैच्योर सीड मिलते हैं, लेकिन दिक्कत ये है कि ये कई बार ओवर मैच्योर होते हैं, नीचे गिरने के बाद इंसेक्ट पेस्ट है, इनका अटैक बढ़ जाता है, तो कई बार जो सीड है वो खाली मिल जाते हैं, इस टाइप के डेड डिजीज सीड ज़्यादा मिल जाते हैं, वो एक समस्या है इनके साथ। दूसरा, दूसरा मेथड है कि आप पेड़ के ऊपर चढ़ जाओ। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जा कर के आप प्रॉपर वे से वही सीड कलेक्ट कर सकते हैं जो आपको रिक्वायर है। ये नीचे जो आने के बाद जो इंसेक्ट पेस्ट, इमेच्योर, ये वाली जो दिक्कतें हैं, सड़ गल गए सीड, उनसे बच जाते हो। लेकिन इसके साथ दिक्कत क्या है कि पेड़ अपने बड़े होते हैं, चालीस चालीस साठ साठ मीटर हाइट तक के होते हैं। अब साठ मीटर हाइट पे अगर सामने वाला चढ़े, फिर उसकी ब्रांचों पे घूमे, तो उसके लिए पॉसिबल नहीं हो पाता प्रॉपरली कि सीड एक लिमिट से ज़्यादा कलेक्ट कर पाए। तो वो सारी समस्या है उनके साथ, खासकर ट्री स्पीसीज के साथ, कि वो एक इकोनॉमिकली वायबल नहीं है, गिर गिर गए तो हाथ पैर और टूट जाते हैं। तीसरा तरीका है कि एक काम करो, सीड जिस पेड़ से सीड कलेक्ट करनी है उस पेड़ को ही काट दो। अब इसके साथ समस्या क्या है कि एक पेड़ से केवल एक ही साल सीड ले पाए, इसके बाद तो पेड़ ही ख़त्म हो गया। तो सीधी सी बात है, ये उतना सुटेबल मेथड नहीं है। लेकिन ये ऐसा भी है कि कहीं अगर पेड़ों की कटाई चल रही तो उस टाइम पे हम देख लेते हैं कि अगर कटाई चल रही तो चलो कलेक्ट कर लेते हैं। तो कुल मिला के सीड कलेक्शन के अपने पास तीन मुद्दे हैं, तीनों तरीके हैं, इन तीनों को ध्यान दो, अपना काम हो जाता है। तो पहला जो अपना था सीड कलेक्शन, वो देख लिया, उसमें हमने ये समझ लिया कि हमें कौन सी स्पीसीज से करना है, कितनी मात्रा में सीड कलेक्ट करना है, कब करना है और हमारे कलेक्शन के मेथड क्या होंगे।
अब देखेंगे सीड जब कलेक्ट होके अपने पास आ गए, उनको डिपार्टमेंट में जब आ जाते हैं तो फिर उन्हें करनी पड़ती है हमें उनकी प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग क्यों? क्योंकि बहुत सारी उसके अंदर धूल धक्कड़ होंगे, लकड़ी वगैरह होंगे या कुछ ख़राब सीड होंगे, तो उन्हें हम करेंगे क्लीनिंग, सफाई करेंगे उनके। कुछ सीड होते हैं जो फ्लैजी होते हैं इस टाइप के। अब फ्लैजी के साथ क्या है, जैसे मैंगो है, फ्लैजी है, फ्लैजी के साथ दिक्कत क्या है कि अगर आप ऐसी करके रख दोगे तो कुछ दिन बाद वो सड़ने लगेगा। सड़ेगा तो ये तो सड़ेगा ही सड़ेगा, तो बदबू फैलेगी डिपार्टमेंट में, और ये भी इंसेक्ट जो है इसे भी अपने जो मेन सीड है उसे डैमेज करेंगे। तो इसके क्या है कि ये जो फ्लैजी पार्ट है इसको हटा देंगे, तो इस इसे बोलते हैं पल्प। क्या बोलेंगे इसे? पल्प। तो इसे बोलते हैं अपन डी पल्पिंग करेंगे। कुछ सीड है जैसे कि ये है अर्जुन का सीड, टर्मिनेलिया अर्जुना, इसमें ये होते हैं पंख, ये एयर से सीडलिंग का इनका ये एयर चोरी है जो एनिमो चोरी है वो मेनली होती है इनमें, अर्जुन में। तो यहाँ पर जो विंग है इसकी वजह से क्या होता है कि ये एक बोरे में अगर आप भरोगे तो बहुत कम सीड भर पाते हैं क्योंकि इनका साइज बहुत ज़्यादा बड़ा है। तो हमें इनका करना होता है डी विंगिंग, इनके जो विंग्स हैं उन्हें निकाल देना होता है, ये जो है इसे निकाल देते हैं, रगड़ देते हैं इसे, तो ये साफ़ हो जाते हैं, जिससे क्या है कि चार बोरे में जो आता था वो एक ही बोरे में ये बन जाता है। फिर हम इसके साथ कर लेते हैं ग्रेडिंग। ग्रेडिंग मतलब उसकी साइज़ के हिसाब से, बड़े साइज़ के सीड अलग, छोटे साइज़ के अलग, मीडियम साइज़ के अलग, तो इस टाइप से ग्रेडिंग करके हम उनको रख लेते हैं। अब तीसरा स्टेप अपना चालू हुआ, वो है स्टोरेज का। सीड को हम स्टोर क्यों करते हैं? अगर सीड को स्टोर नहीं करेंगे, खासकर गुड सीड ईयर में अगर सीड कलेक्ट की है और अगले दस साल तक हमें वही सीड यूज करना है। बहुत सारी ऐसी स्पीसीज है जिनमें सीड प्रोडक्शन, जैसे बांस है, बम्बू है, उसमें एक बार सीड प्रोड्यूस होते हैं और अगले बीस पच्चीस साल नहीं होने वाले हैं। तो आपने इस साल जो सीड कलेक्ट की है उन्हें अगले बीस साल यूज करना है, तो कैसे करोगे? आपको कुछ कलेक्ट करके स्टोर करके रखना पड़ेगा। तो यहाँ आपका स्टोरेज आ जाएगा अपना। अब स्टोरेज के मुद्दे पे अपने तीन मुद्दे आते हैं यहाँ। एक तो है स्टोरेज का एटमॉस्फेयर का इशू। जहाँ आप स्टोरेज करते हो तो कोई भी सीड है उसको तीन चीज़ें चाहिए होती हैं, एक है ऑक्सीजन, दूसरा टेम्परेचर और तीसरा मॉइस्चर। आपने अक्सर कोल्ड स्टोरेज सुना होगा, क्यों? क्योंकि वहाँ पर हम टेम्परेचर जो है वो लो कर देते हैं, ऑक्सीजन का लेवल लो कर देते हैं, जिससे जो सीड है वो जो रेस्पिरेशन कर रहा होता है वो गिर जाता है। गिर जाने से क्या होता है, उसकी जो एज है वो बढ़ जाती है। वो बिल्कुल वैसे ही है। इसे सिंपल वे में समझो कि एक सीड है, इसके पास है टेन के जी आटा। अगर ये डेली एक के जी आटे को कंज्यूम कर जाएगा तो इसकी जो लाइफ है वो टेन डेज रहेगी। अब अगर आप उसको बिल्कुल ऐसा सुला देते हो, ऑक्सीजन कम है, टेम्परेचर नीचे है, कि उसकी एनर्जी की ज़रूरतें बहुत कम हो गई, सपोज दो ग्राम, तो अब उसको जो डे डेली जो एक के जी आटा कंज्यूम कर रहा था वो कर रहा है सपोज दो सौ ग्राम मान लो।
डेली 200 ग्राम कंज्यूम कर रहा है, तो अब उसको कितना लगेगा, 50 डेज। तो उसकी जो लाइफ है वो 10 दिन की जगह 50 दिन की हो गई सीड की। तो जो कोल्ड स्टोरेज है उसमें एक्चुअल में हम रेस्पिरेशन की जो रेट है उसे कम करते हैं। ये यूपीएससी में प्रीलिम्स में 2014 या 15 के आसपास कहीं क्वेश्चन आया था, शायद 15 में आया था प्रीलिम्स में। और जो मेजोरिटी जो अपनी कोचिंग क्लासेस हैं इनकी आंसर की में ये गलत दे रखा था उन्होंने। रीज़न यही था कि इन लोगों को शायद है बायोलॉजी की थोड़ी नॉलेज कम है या बायोलॉजी वाले जिन्हें नॉलेज है वो इन सिस्टम इनका पार्ट नहीं है। तो ये कोल्ड स्टोरेज की एक दिक्कत है इसमें। तो हमें स्टोरेज से सम जो एटमॉस्फेयर है उसकी जो चीज़ें हैं कि हमें क्या चाहिए होती है एटमॉस्फेयर में, ऑक्सीजन, टेम्परेचर और मॉइस्चर, वो चीज़ें देखनी होती हैं। इसके बाद हम जब उन्हें स्टोर करते हैं तो सीड का जो बिहेवियर है उसको देखना होता है। सीड जैसे सीड को रखते हैं तो कुछ सीड ऐसे होते हैं जो ऑर्थोडॉक्स हैं और कुछ रिकैल्सिट्रेंट, और तीसरा है सीड के स्टोरेज के टाइप। तो ये बिहेवियर को देख लेते हैं। सीड दो टाइप के होते हैं, ऑर्थोडॉक्स और रिकैल्सिट्रेंट। ऑर्थोडॉक्स का मतलब है कि ये वो सीड हैं जिन्हें तुम उनकी जो मॉइस्चर है उसे निकाल लो आराम से बिलो दस परसेंट या दस परसेंट या उससे नीचे, और कोल्ड टेम्परेचर पर रख दो, इसके बाद भी ये जो सीड है वो ज़िंदा बचते हैं, इन पर टेम्परेचर उसका नहीं है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। इन्हें बोलते हैं ऑर्थोडॉक्स। कैसे याद रख सकते हो कि जो ऑर्थोडॉक्स पीपल है जिन्हें ईश्वर पे भगवान पे बहुत ज़्यादा भरोसा है, तुम कितनी भी एडवर्स कंडीशन में रख दो वो ये मानते हैं नहीं कोई बात नहीं, अभी टाइम ख़राब चल रहा, आगे अच्छा आएगा, वो स्ट्रेस नहीं लेते हैं और वो सर्वाइव कर जाते हैं। तो ये है ऑर्थोडॉक्स वाले हैं। ऑर्थोडॉक्स के सीड कौन से हैं? ये अपनी आपकी फैमिली है, आम आदमी पार्टी, ये सब के सब ऑर्थोडॉक्स हैं। जैसे अपनी बबूल है, इनके सीड के बाहर होती है हार्ड सीड कोट। ये सीड कोट इन्हें बहुत ज़्यादा टाइम मिला देती है, टाइम हेल्प कर देती है इनकी लंबी लॉन्ग स्टोरेज के लिए। तो ऑर्थोडॉक्स सीड को क्योंकि टेम्परेचर कम किया जा सकता है, ये ज़िंदा बच जाते हैं, मॉइस्चर कम की जा सकती है तब भी ये ज़िंदा बचते हैं। तो ऑर्थोडॉक्स सीड को बहुत ही लंबे टाइम तक हम स्टोर कर सकते हैं, सौ साल दो सौ साल तक आराम से कोल्ड स्टोरेज में इन्हें रखा जा सकता है। दूसरे सीड हैं रिकैल्सिट्रेंट। ये सीड ऐसे हैं जिन्हें एक मॉइस्चर है, अगर उनकी बीस या पच्चीस परसेंट जो भी उन्हें रिक्वायर है मिनिमम, उससे नीचे अगर कर दिया तो ये सीड ज़िंदा नहीं बचते हैं, या फिर इनकी जो जर्मिनेशन कैपेसिटी है वो लॉस्ट हो जाती है। या तो ये, और एक लिमिट में जो टेम्परेचर है वो भी एक लिमिट में किया जा सकता है, उससे नीचे डाउन नहीं किया जा सकता। यानी कि इनकी जो रेस्पिरेशन की जो रेट है उसको एक लिमिट से ज़्यादा रिड्यूस नहीं किया जा सकता। अगर आप कर दोगे तो ये डेथ कर जाते हैं। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल अपनी जामुन है, जामुन वगैरह है, साल है, डैप्टेरोकार्पस है। जामुन देख के मुँह में पानी नहीं आना चाहिए, बस आगे चलते हैं।
तो ये सीड के दो टाइप हैं, ऑर्थोडॉक्स और रिकैल्सिट्रेंट। अब अपना तीसरा मुद्दा आएगा सीड को स्टोरेज के मेथड। एक तो अपना ओपन स्टोरेज है, अक्सर अपन सीड को ऐसे कलेक्ट किए, खासकर जो ऑर्थोडॉक्स वाले होते हैं, इन्हें सीधा उठा के कहीं भी बोरे में भर के कहीं घर में पटक दिया, या डिपार्टमेंट में भी ऐसी बोरे में भर के आते हैं और एक कुन्नी में पड़े रहते हैं। तो ये सीधा ओपन स्टोरेज है, ना तो इन्हें कोई इंसेक्ट पेस्ट वगैरह लगता है, ये सीधा टिके रहते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूसरा है कुछ ऐसे सीड हैं जिन्हें एक पर्टिकुलर टेम्परेचर की रिक्वायर होती है, खासकर थोड़ी गर्म और ह्यूमिड कंडीशन की। तो फिर दूसरा है वार्म एंड ह्यूमिड स्टोरेज, उनके लिए। कोल्ड स्टोरेज तो जानती है आप, कोल्ड स्टोरेज के साथ दो कंडीशन है, एक ऐसा है जहाँ केवल टेम्परेचर मेंटेन है, दूसरे में टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी दोनों ही कंट्रोल होते हैं। तो इस टाइप से कुल मिला के चार टाइप के स्टोरेज हैं, इससे ज़्यादा की चक्कर में पड़ना नहीं है। तो अपना जो थर्ड पिलर था स्टोरेज वाला वो हो गया। अब आता है अपना फोर्थ, जिसमें है सीड को ट्रीटमेंट करना। देखो सीड के साथ दो तीन समस्याएं हैं। पहली समस्या है सीड डॉर्मेंसी। टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है इस पूरे सीड वाले के सीड supply का जो सबसे इम्पोर्टेंट जो सब टॉपिक है वो सीड डॉर्मेंसी ही है। सीड डॉर्मेंसी का मतलब है कि प्लांट की जो सीड है, यानी कि जो सीड है अपना, उसे सब कुछ फेवरेबल कंडीशन देने के बाद भी वो ग्रो नहीं कर पाता है, सीड डॉर्मेंसी है। तो सीड ट्रीटमेंट का मतलब है कि सीड की इस डॉर्मेंसी को रिमूव करना। आगे की स्लाइड में सीड डॉर्मेंसी को डिटेल में डिस्कस करेंगे। दूसरा है सीड को जनरली कई बार अपन सीड सोविंग डायरेक्ट यूज करते हैं, सीड ये लेके आए, अब सीड क्या है, कोई बड़े हैं कोई छोटे हैं, तो जब उसे हम ट्रीट कर लेते हैं इस टाइप से, उसके ऊपर एक हम पैलेटिंग कर लेते हैं, मतलब दाने को ऊपर केमिकल लगा लेते हैं, तो ये फैलाने में स्प्रीड, हैंड स्प्रीडिंग में बहुत आसानी चली जाती है। तीसरा, बहुत सारे इंसेक्ट पेस्ट जो हैं जो इनके ऊपर अटैक कर देते हैं, तो हम यहाँ जो ड्रेसिंग करते हैं, सीड ड्रेसिंग जिसे बोलते हैं, उसमें वो केमिकल लगा देते हैं, वो फर्टिलाइज़र वगैरह यूज कर देते हैं, जिससे सीड जब ज़मीन पे जाए और जब ग्रो करे तो ये उसे इनिशियल फेज में न्यूट्रिएंट भी supply कर दे और इंसेक्ट पेस्ट जो अटैक हो रहे थे वो भी ना कर पाए, तो इसे सीड ड्रेसिंग से हमें हेल्प हो जाती है, तो इसे बोलते हैं सीड ट्रीटमेंट। तो ये इसके लिए जो हम सीड ड्रेसिंग यूज करते हैं वो ये रहा है। जैसे कि हम ड्रेसिंग में क्या यूज करेंगे, फर्टिलाइज़र, केमिकल जो इसे इनिशियल फेज में सीड को न्यूट्रिएंट दे सकें, प्लस कुछ ऐसे हार्मोन जो इसकी ग्रोथ को प्रमोट कर सकें और डिजीज, इंसेक्ट पेस्ट, फंजाई वगैरह से बचाने के लिए हम फंजीसाइड या इंसेक्टिसाइड भी, इन तीनों को मिला के सीड के चारों तरफ कवर बना लेते हैं। तो ये सीड के लिए भी सुटेबल है। हम लोगों के लिए क्या सुटेबल है कि जब हम सीड की हैंड से स्प्रेड करते हैं, हाथ से फैलाते हैं, तो सभी सीड जब बराबर साइज के होते हैं तो हाथ से बराबर फैलाते हैं, नहीं तो कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम, ये समस्याएं बनी रहती हैं। अगला इम्पोर्टेंट सब टॉपिक है सीड डॉर्मेंसी। सबसे पहले तो इसका मतलब समझते हैं कि आखिर होता क्या है।
कोई भी सीड है, सपोज ये एक सीड है, इसको जैसे ही पेड़ से आपने तोड़ा और उसे आप मिट्टी में लगा दो तो ये जर्मिनेट नहीं होता है। इसे एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड चाहिए होता है, इसके बाद ही ये जर्मिनेट कर सकता है। अब इसे जो पर्टिकुलर टाइम पीरियड क्यों चाहिए, उसके पीछे कुछ रीजन है। कई बार ऐसा होता है कि एक सीड की अगर स्ट्रक्चर समझे तो क्या होता है, बाहर का है सीड कोट, अंदर है उसका एम्ब्रियो और ये फूड स्टोरेज। सीड के साथ क्या होता है, कुछ सीड के साथ कि उनका जब वो सीड मैच्योर हो चुका है, आपने सीड को कलेक्ट कर लिया है, लेकिन उसका एम्ब्रियो जो है वो अभी भी मैच्योर नहीं है, अभी भी वो डेवलपमेंटल फेज में है। दूसरा, कई बार ऐसा होता है कि ये जो सीड आपने कलेक्ट किया है, इसकी जो बाहर की सीड कोट है ये बहुत ज़्यादा हार्ड है, आपको इसकी हार्ड सीड कोट को रिमूव करना पड़ता है, इसके बाद ही जर्मिनेट कर सकता है। यह जो फूड स्टोर किया है उसमें कुछ इस टाइप के अभी केमिकल्स बचे रह गए हैं जो सीड को जर्मिनेट नहीं होने दे रहे हैं। तो इस टाइप के फैक्टर्स हैं जो सीड को आपने तुरंत पेड़ से तोड़ करके ज़मीन में लगा दिया और उग जाए, वो नहीं उग पाता है क्योंकि ये फैक्टर की वजह से है। तो ये जो फेज होता है, यानी कि वो कंडीशन जिसकी वजह से सीड फेवरेबल कंडीशन मिलने के बाद भी जर्मिनेट नहीं हो पाता, उसे बोलते हैं सीड डॉर्मेंसी। ये एक टाइप से ऐसा है जैसे सुसुप्त अवस्था, अपन बोलते हैं कि जैसे कोल्ड, कोल्ड टाइम पे ये जो अपने एनिमल्स हैं वो सो जाते हैं, बिल्कुल वैसी कंडीशन है कि यहाँ पर सीड जो है वो सो रहा है। अब सो रहा है तो आपको जगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मोटे तौर पर सीड डॉर्मेंसी की तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। एक सीड डॉर्मेंसी वो जो एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से है, जिसे बोलते हैं हम एक्सोजीनस सीड डॉर्मेंसी, जिसमें सीड डॉर्मेंसी है वो हार्ड सीड कोट की वजह से है, जैसे टीक में उसके बाहर का जो एम्ब्रियो है ये, ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड है। ये जो रिक्वायर सीड को, जो एम्ब्रियो है सीड का, उसे जो मॉइस्चर चाहिए, जो ऑक्सीजन चाहिए, वो प्रोवाइड नहीं करवा पा रहा है, तो इसे हार्ड सीड कोट है। सो अगर इसे हमें रिमूव करना होगा तो इस सीड कोट को ट्रीट करना पड़ेगा। दूसरा है एंडोजीनस डॉर्मेंसी, इसे बोलते हैं एम्ब्रियोनिक डॉर्मेंसी। ये किस वजह से हो सकता है कि अपना एम्ब्रियो है वो पूरा मैच्योर नहीं है, या अभी उसका प्रॉपरली मेटाबॉलिक नहीं है, या कुछ ऐसे एंजाइम हैं जो अभी भी प्रेजेंट है उसमें और वो एम्ब्रियो को ग्रोथ नहीं करने दे रहा है। सो आपको दो ही, दो ही डॉर्मेंसी याद रखनी है, एक है एक्सोजीनस और पहली एक्सोजीनस और दूसरी एंडोजीनस। कभी-कभी एग्जाम में इस टाइप के लिखने को अगर आ जाए तो आप वहाँ पर देखो मेजोरिटी लोग हैं वो एक्सो और एंडो ही लिखेंगे, आपको वहाँ एक कंबाइंड वाला भी लिख देना है। कंबाइंड मतलब वो कंडीशन जिस, जिसमें एक्सो और एंडो दोनों ही एक साथ होती हैं। तो तीन टाइप की आपकी सीड डॉर्मेंसी हो गई।
डॉर्मेंसी की डेफिनेशन, डॉर्मेंसी की टाइप। अब आएगा अपना डॉर्मेंसी को रिमूव कैसे करें, क्योंकि सीड ट्रीटमेंट का एक पर्पज ही है सीड की डॉर्मेंसी है उसे रिमूव करना। रिमूव के बहुत सारे तरीके हैं। पहला एक तरीका है, जैसे अपनी जो आपकी फैमिली है, इनके सीड को जनरली अपन 24 घंटे या 48 घंटे के लिए पानी में डुबा देते हैं। अब पानी में डुबाएंगे, धीरे धीरे इम्बाइबेशन की प्रोसेस के थ्रू जो पानी है वो सीड के अंदर जाएगा और सीड फूलेगा। जब अंदर से सीड फूलेगा तो उसका जो हार्ड सीड कोट होता है वो क्या फट जाएगा। फट जाएगा मतलब काम हो गया, क्योंकि इसकी डॉर्मेंसी आउटर की वजह से थी। दूसरा है टीक, ये बहुत एग्जाम्पल है, इसको तो याद रखना ही रखना है। टीक की दिक्कत है इसकी हार्ड सीड कोट। नेचर ने इस टाइप से इसे टीक को बनाया क्योंकि टीक उगता है ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट में, साउथ इंडिया के में, सेंट्रल से साउथ वाले रीजन में, और इस फॉरेस्ट में अक्सर गर्मियों में आग लग जाती है। तो नेचर ने ये एक ऐसा एडेप्टेशन है कि यहाँ आग लग जाए तो वो टीक के सीड ने इस टाइप से कर रखा है कि आग लग जाए सभी ख़त्म हो जाए, लेकिन टीक के सीड को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये तो एक्चुअल में हीट अप जब इसे मिलती है तब वो क्रैक होता है और तब एक सूटेबल कंडीशन में पहुंच पाता है कि अब ये जर्मिनेट कर पाएगा। अब यहाँ हम इसे आग में तो डालेंगे नहीं, तो इसका एक दूसरा है यहाँ पर जो गर्मी सूखा गर्मी सूखा, तो टीक के सीड की डॉर्मेंसी को रिमूव करने के दो तरीके अपन अपनाते हैं। एक तो है वेदरिंग या alternate wetting and drying. Weathering या अल्टरनेट यानी कि इसे क्या करेंगे, पहले गर्मी देंगे, सुबह दो घंटे से गर्म किया, फिर एकदम ठंडा करेंगे कड़क, एकदम फटाक से फ्रिज में रख देंगे, फिर एकदम ओवन में गर्म करेंगे, फिर एकदम ठंडा करेंगे। तो जब एकदम जल्दी जल्दी गर्म ठंडा होता है तो इसकी सीड में एक्सपेंशन और सिकुड़ने से इसके क्रैक आ जाते हैं इसके सीड कोट में। दूसरा होता है इसे फर्मेंटेशन भी करते हैं, इसका गोबर के साथ, जो गाय का गोबर है उसके साथ इसे मिला करके दस पंद्रह दिन ऐसे छोड़ देते हैं, तो उसमें भी फर्मेंट कर लेते हैं, तो उसमें भी डॉर्मेंसी रिमूव होती है। आज के टाइम पर एक मशीन आती है, जब आप I F S बनेंगे उस टाइम पे जब आपका ट्रेनिंग प्रोग्राम चलेगा तो वहाँ पर ये बताएंगे। एक सिंपल सी मशीन है, उसमें सीड जब डाल देते हैं ये तो वो क्या है, इसके आउटर कवर को रगड़ देता है, जिससे इसका जो आउटर कवर की जो थिकनेस है वो बिल्कुल बहुत ही कम बचती है, तो फिर इजीली ये जर्मिनेट कर जाता है। इसका नेक्स्ट तरीका है, ये तो सिंपल से है, वेदरिंग है, वाटर सोकिंग है। नेक्स्ट तरीका है स्कैरिफिकेशन। स्कैरी, स्कार का मतलब होता है ऊपर खरोंच लगना है। स्कैरिफिकेशन को एक टाइप से मैकेनिकल मेथड है। इसमें क्या होता है कि नीचे सैंड पेपर ले लिया, सीड को पकड़ पकड़ के रगड़ देते हैं, तो रगड़ने से क्या होगा कि उसकी जो सीड कोट है उसमें स्क्रैचेज आ जाएंगे। स्क्रैचेज मतलब वहाँ पर एक खरोंच आ गई और उसका रिजल्ट होगा कि वो स्पेस बन जाता है जिससे अंदर ऑक्सीजन और वाटर पहुँच सके। तो यहाँ स्केरिफिकेशन में हम मैकेनिकल स्केरिफिकेशन कर लेते हैं, कई बार पानी के साथ डाल करके इसे उबाल देते हैं, या H two S O four sulphuric acid है, H two S O four, उसमें भी हम इसे सीड को डाल देते हैं, तो वो क्या करता है H two S O four इसकी सीड की जो बाहर की कवर उसके साथ रिएक्ट करके उसे हल्का कर देता है। तो स्कैरिफिकेशन का मतलब ये रहा। एक इम्पोर्टेंट और है, ध्यान रखना, यहाँ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो है अपना स्कैरिफिकेशन। नेक्स्ट है स्ट्रेटिफिकेशन, इसमें ये आएगा स्ट्रेटिफिकेशन, इसे देखेंगे, पहले इस पुरानी स्लाइड को डिस्कस कर लेते हैं। और मेथड क्या है कि बबूल के साथ अक्सर होता है आपकी फैमिली के साथ कि अपनी जो बकरी वगैरह है वो बबूल की फली को खा लेते हैं और जब बाद में आती है फिर माउथ के थ्रू भी जब वो निकल आते हैं तो वो जर्मिनेट हो जाते हैं। जो माउथ से गए तो वो जो केमिकल रिएक्शन है, उनकी जो लाइसिन है माउथ में जो एंजाइम है और इसने उसे डैमेज कर दिया सीड कोट को, तो फिर वो इजीली जर्मिनेट हो जाते हैं। तो ये पैसेज थ्रू एनिमल बॉडी, ये भी एक तरीका है, बहुत सारी स्पीसीज का अडॉप्टेशन है। पार्शियल फर्मेंटेशन है, ये टीक का अपन करती है, टीक और अर्जुन दोनों में ही यूज करते हैं ये पार्शियल फर्मेंटेशन। लाइट फायर टीक में करती है, जो उसका अडेप्टेशन है उसको यूज कर लेते हैं। और एक तरीका और है इमेच्योर फ्रूट हार्वेस्ट। देखो सीड जब बनता है ट्री में तो प्रोसेस क्या है, प्रोसेस को समझना होता है कि सबसे पहले एक फ्रूट लगता है वो कच्चा होता है, साइज साइज उसका जो है वो बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, बढ़ता है, और जब वो मैच्योरिटी गेन कर लेता है तब फिर उसमें जो सेकेंडरी चीज़ें हैं वो डेवलप होना शुरू होती है। तो सबसे पहले उसका एम्ब्रियो वाला पार्ट है वो बन गया, फिर उसके आउटर कवर स्ट्रांग होना शुरू होती है और फिर सीड कोट जो है वो डेवलप होना शुरू होता है। अगर हमें जो सीड डेवलपमेंट की फेज सही से मालूम है तो देखो सीड पूरा डेवलप हो चुका है, बस अब लास्ट फेज उसकी फिनिशिंग चल रही है। फिनिश में मतलब उसका जो सीड कोट है वो हार्ड होना शुरू हुआ है। तो इससे पहले कि वो हार्ड हो हम उसे सीड फ्रूट को हार्वेस्ट कर लेते हैं, कलेक्ट कर लेते हैं और लेबोरेटरी में रख लेते हैं। इससे क्या होगा कि सीड उसकी जो डॉर्मेंसी है वो डेवलप ही नहीं हो पाई, तो फिर हम उसे तोड़ के रख लिया, दो चार दिन लेबोरेटरी में रखा और उगाएंगे तो वो उगाता है। तो इसे बोलते हैं इमेच्योर फ्रूट हार्वेस्टिंग। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट है वो है स्ट्रेटिफिकेशन। ये इम्पोर्टेंट है, इसे ध्यान से सुनो। स्ट्रेटिफिकेशन मतलब स्ट्रेटा, इसमें यूज़ करते हैं बहुत सारे ऐसे स्पीसीज हैं जिन्हें थोड़ी चिलिंग यानी कि ठंडे ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है, जैसे कि कॉनिफर्स। अब कॉनिफर्स में होता क्या है, जनरली कॉनिफर्स जो सीड प्रोड्यूस है वो स्नोफॉल से पहले कर देते हैं, उनका अडेप्टेशन है, पहले कर दिया वो ज़मीन पर गिर गया, इसके बाद पड़ी स्नो, ठंड पड़ी और वो जो बर्फ़ है उसके नीचे दब गए वो।
वो सर्दी जो लगी उन्हें कोल्ड, उससे उनके अंदर के केमिकल एक्टिव हो गए और उन्हें समझ में आ गया कि हाँ स्नो पड़ी है, अब ये स्नो मेल्ट होगी, मेल्ट होने से उन्हें मॉइस्चर मिलेगी तो इजीली जर्मिनेट हो जाएगा। उन्हें एक नेचुरल एडेप्टेशन है, तो उनको एक स्नो एक ट्रीटमेंट हो गया डोरमेंसी का। जिस साल स्नो कम पड़ती है उन्हें उतना ट्रीटमेंट वो चिलिंग नहीं मिलती है, वो जर्मिनेट नहीं करते, वो सोए रहते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि इस साल मॉइस्चर कम है, जर्मिनेट हो गए तो फा, फालतू में मारे जाएंगे, प्रॉपर टाइम पूरे जो उन्हें डेवलपमेंटल फेज तक मॉइस्चर चाहिए वो नहीं मिलेगी। तो ज़्यादा स्नो होगी, ज़्यादा ट्रीटमेंट उन्हें कोल्ड ट्रीटमेंट मिलेगा, वो बेटर जर्मिनेट करेंगे। तो ये अडेप्टेशन है कॉनिफर्स का। देवदार में के केस में ये देख भी चुके हैं पहले, शायद थर्ड क्लाइमेटिक फैक्टर में इसे डिस्कस किया था। तो यहाँ स्ट्रेटिफिकेशन में क्या करते हैं, वही चीज़ करते हैं हम आर्टिफिशियली। कैसे करेंगे इसे, हम एक गनी बैग लेंगे, एक गड्ढा खोदेंगे, वहाँ पर गनी बैग ले लिया, यहाँ रख दिया। इसके बाद सीड की एक लाइन रख दी, फिर यहाँ एक गनी बैग रख दिया, फिर फिर सीड की लाइन रख दी, फिर गनी बैग, फिर जो बोरा बोलते हैं वो गनी बैग अपना, फिर इस टाइप से, फिर ये, फिर ये, इस टाइप से हमने इसे पूरा लेयर टू लेयर बना दिए, यानी कि डिफरेंट स्ट्रेटा बना दिए। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका टेम्परेचर हो जाता है डाउन, ऊपर से मॉइस्चर कंटिन्यू पानी डालते रहते हैं, डालते रहते हैं। सीड को धीरे धीरे करके समझ में आ जाता है कि यार मस्त है, ये तो स्नोफॉल वाली कंडीशन है। एक जो पर्टिकुलर टेम्परेचर उसे चाहिए था लॉन्ग ड्यूरेशन तक, कि जैसे उसे पाँच डिग्री का टेम्परेचर चाहिए पंद्रह दिन तक, तो हम वो यहाँ प्रोवाइड करवा देते हैं। सीड को ये लगता है कि नहीं भाई अपनी स्नोफॉल बहुत अच्छी है, मस्त है, इस साल बहुत मस्त मॉइस्चर मिलेगी, जर्मिनेशन सही होगा, तो वो सीड उगाता है। जैसे ही वो उगता है अपन यहाँ पर गनी बैग निकाल करके उसे निकाल लेते हैं। फिर उसे समझ में आ जाता है कि भाई उसका तो इस साल तो वही उसके साथ धोखा हो गया। तो ये है स्ट्रेटिफिकेशन सीड ट्रीटमेंट, यानी कि डॉर्मेंसी रिमूव करने का एक तरीका। तो स्ट्रेटिफिकेशन और स्कैरिफिकेशन है, इनको थोड़ा याद रखना है। नेक्स्ट इसमें अपना सीड ट्रीटमेंट तक हो गया। अब अपना बचता है टेस्टिंग, सीड टेस्टिंग। जब भी हम यूज़ करते हैं कहीं भी सीड को करते हैं, सीड सर्टिफाइड करते हैं, तो उसमें टेस्टिंग एक इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है। अपने कोई क्वेश्चन नहीं आया है तो यहाँ केवल एक बेसिक थीम देखेंगे, ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है। टेस्टिंग का एक तो पहला पर्पज़ ही क्या है कि अगर हमें नंबर ऑफ सीड कितने रिक्वायर है वो हमें टेस्टिंग से ही पता पड़ेगा। कि जैसे प्योरिटी टेस्ट है, सपोज एक बोरा एक बैग है, वो हमने सीड लेके आए, हमें ये पता होना चाहिए कि उसमें जो स्पीसीज हमें चाहिए उसके सीड कितने परसेंट है, अदर स्पीसीज के मिक्सअप जो हो जाता है अदर के कितने हैं। अगर सपोज हमें चाहिए तो एक सौ बोरा हमें टीक के सीड चाहिए, अगर यहाँ जो बोरा में जो सीड है उसमें अस्सी परसेंट ही सीड टीक के सीड है, तो इसका मतलब हमें वहाँ पर सौ बोरा चाहिए, तो हमें यहाँ सौ बोरे से काम नहीं चलेगा, हमें एक्चुअल में थोड़े ज़्यादा चाहिए पड़ेंगे, क्योंकि वो अस्सी परसेंट ही टिकने के लगा, रिमेनिंग बीस परसेंट इम्प्योरिटीज़ है, तो वो चीज़ों को ध्यान रखना होता है। तो इसलिए यहाँ करते हैं हम प्योरिटी टेस्ट। प्योरिटी टेस्ट में हम यही देखेंगे कि एक्चुअल में हमारे जो स्पीसीज है उसकी जो रिक्वायर्ड स्पीसीज है उसके सीड किस परसेंटेज में और अदर खाली पीली की चीज़ें कितनी हैं। दूसरा, उसी स्पीसीज के भी कुछ बर्बाद सीड होते हैं, डेड हैं, डिजीज है, डिकेंड, जो अपने मतलब की नहीं है, तो उन चीज़ों को भी अपन डस्ट में ही रिमूव कर देते हैं। तो इस टाइप से हमें एक परसेंटेज की पता होना चाहिए। दूसरा है सीड वेट। एक बोरे में सीड वेट का में दो टर्म आते हैं, टेस्ट वेट और सीड वेट। सीड वेट में शायद है थाउजेंड सीड का वेट लिया जाता है, तो उसमें हमें ये पता होना चाहिए कि थाउजेंड एक देखो सीड जो है डिपार्टमेंट वाले वो इतने खाली नहीं है कि वो एक एक करके सीड गिनने बैठे हैं, वहाँ पर काम वजन से चलता है, वेट से। तो उन्हें एक बार सीड वेट मालूम है कि एक के जी में सपोज हज़ार सीड आते हैं टिक के, तो फिर वो उस हिसाब से निकाल लेंगे कि उन्हें सपोज चार कुंटल सीड चाहिए, पाँच कुंटल चाहिए, तो उसके हिसाब से नंबर के हिसाब से वो कुंटल में आइडिया लगा लेते हैं। तो सीड वेट का पर्पज़ केवल वहाँ है। नेक्स्ट आता है जर्मिनेशन टेस्ट। जर्मिनेशन का मतलब ये रहा, सीड वेट लेते हैं हंड्रेड सीड का और टेस्ट वेट लेते हैं थाउजेंड सीड का। ये उन सीड के लिए है जो बहुत ही स्मॉल साइज के हैं। नेक्स्ट आएगा अपना जर्मिनेशन टेस्ट। जर्मिनेशन का मतलब है कि कितने परसेंट सीड है आपके पास, जो सीड है वो कितने परसेंट है उग रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, फिफ्टी परसेंट है, सेवेंटी परसेंट है, एट्टी परसेंट है, वो जर्मिनेशन का है। रिमेनिंग वायबिलिटी टेस्ट है, मॉइस्चर टेस्ट है, ये सारे खाली पीले के टेस्ट हैं, नोट्स में देख लेना, पर्पज इनका कुछ है नहीं, अपने यहाँ एक्चुअल में क्वेश्चन नहीं है, M C Q based exam के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ जर्मिनेशन से रिलेटेड दो टर्म और आ जाते हैं कई बार, एक है हाइपोजियल और तीसरा दूसरा है एपीजियल। एपी का मतलब एबव, जीएल का मतलब अर्थ। तो वो सीड जो जिनका सीड जब लगा दिया और जर्मिनेट होने के बाद ये जो कॉटिलेडन वाला पार्ट है वो अर्थ के ऊपर आ जाता है, तो उसे बोलते हैं एपीजियल। और अगर वो यहाँ पर ग्रो किया और यहीं पर रह गया तो इसे बोलते हैं हाइपोजियल। बस सिंपल सी ऐसी चीज़ याद रखो। और ये जनरली मोनोकोट में ये होता है, मोनोकोट और डाइकोट में, डाइकोट में एपीजियल होता है। काम खत्म, इससे ज़्यादा की डिटेल की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर कई बार एक टर्म और आ जाता है, इपिकोटाइल, हाइपोकोटाइल। जैसे यहाँ पर लिखा है एपीजियल, हाइपोकोटाइल। तो होता क्या है, जैसे अपना कोई सीड है, सीड में एक तो है ऊपर स्टेम वाला पार्ट, दूसरा है नीचे रूट वाला पार्ट जिससे राई रूट बनती है, इसको बोलते हैं हाइपो। हाइपोकोटाइल का मतलब कॉटिलेडन, जो कॉटिलेडन है सीड है, तो हाइपो मतलब नीचे का, एपिकोटाइल मतलब इसके ऊपर का पार्ट। तो इसमें होता क्या है एपीजियल में, एपीजियल में ये है एपिकोटाइल, इसमें जो हाइपोकोटाइल है, देखो हाइपोकोटाइल निकला और हाइपोकोटाइल तेज़ी से ग्रोथ करता है और सीड को ऊपर लेके चला जाता है। जबकि हाइपोजियल केस में क्या है कि हाइपोकोटाइल वो वो उसकी ग्रोथ थोड़ी स्लो होती है और इपिकोटाइल तेज़ी से ऊपर निकल आता है। तो इसमें इपिकोटाइल ऊपर निकल ही आता है, प्लांट ऊपर आ ही गया तो फिर इसे हाइपोकोटाइल को ग्रोथ करने की ज़रूरत पड़ती ही नहीं है। तो इसमें जो सीड ऊपर निकल आता है एपीजीएल में, वो हाइपोकोटाइल की ग्रोथ की वजह से निकल आता है। बस इतना टर्म याद रख लो, बस बहुत है। सीड वाले में अपने को कोई ज़्यादा डिटेल की ज़रूरत थी नहीं। ये दो चैप्टर हो गए हैं। अब अगले अपने नर्सरी आएगा, फॉरेस्ट नर्सरी, उसे ध्यान से देखते हैं। उस पर लगभग हर साल एक क्वेश्चन आ जाता है अपना।